अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं imran series के एक बहुत ही दिलचस्प नावल half Face के पहले हिस्से के साथ, जो कि भरपूर सस्पेंस, तंज़ मज़ा और फाइटिंग से भरपूर है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि urdu safa चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कैप्टन शकील किचन से अपने लिए कॉफ़ी का मग बनाकर सिटिंग रूम की तरफ बढ़ा ही था कि उसी लम्हे कॉल बेल बज उठी। कॉल बेल की आवाज़ सुनकर कैप्टन शकील की नज़र बेइख्तियार दीवार के क्लॉक पर पड़ी, जहां रात के दो बज रहे थे। इस वक्त कौन आ गया? कैप्टन शकील ने हैरत भरे अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा। कैप्टन शकील को चूंकि रात के सोने की आदत थी, इसलिए वो रात के वक्त टीवी पर कौमी और बैनुल अक़वामी हालात जानने के लिए खबरें या टॉक शो देखा करते थे और दो बजे के बाद ही कहीं अपने बिस्तर पर जाया करते थे। इन दिनों चूंकि शदीद सर्दी पड़ रही थी, इसलिए कैप्टन शकील ने टीवी लॉन्च में हीटर ऑन कर रखा था, जिसकी वजह से टीवी लॉन्च में खासा गर्म हुआ हुआ था और इसी गर्माहट में कैप्टन शकील देर तक टीवी सामने बैठे रहे थे और देख रहे थे। फिर उसे कॉफ़ी की तलब हुई तो वह देखे बगैर कि रात के दो बजने वाले हैं और उसके सोने का वक्त हो रहा है, उठकर किचन की तरफ चला गया और अपने लिए कॉफ़ी बनाना शुरू किया। और अब जैसे ही वो किचन से बाहर आया, उसी लम्हे कॉल बेल बज उठी थी। कैप्टन शकील ने काफ़ी मग सामने मेज़ पर रखा और तेज़ तेज़ चलता हुआ बैरूनी दरवाजे की जानिब बढ़ता चला गया। कौन है? कैप्टन शकील ने दरवाजे के पास रुककर कदरे ऊंची आवाज़ में पूछा। उसे चूंकि हाल में ही फ्लैट तब्दील किया था, इसलिए अभी तक दरवाजे में उसने डोर आई नहीं लगवाया था, जिससे वो बाहर झांक कर देख सकता था कि बाहर कौन आया हुआ है। मैं हूँ, बाहर से एक कांपती आवाज़ सुनाई दी। मैं कौन? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये आवाज़ उसके लिए ना आशना थी। मैं दो दरवाज़ा खोलो, मैं बहुत बुरी हालत में हूँ, बाहर से लरज़ती और कांपती हुई आवाज़ में कहा गया। और इससे पहले कि कैप्टन शकील कुछ और कहता, उसी लम्हे इसे एक ऐसी आवाज़ सुनाई जैसे इसके दरवाजे के पास कोई भारी सी चीज़ गिरी हो। ये क्या, ये किस चीज़ के गिरने की आवाज़ है? कैप्टन शकील ने पूछा, लेकिन इस बार उसे बाहर से कोई जवाब न मिला। बोलो, जवाब दो, कौन हो तुम और क्या गिरा है? कैप्टन शकील ने कहा, लेकिन बाहर बदस्तूर खामोशी छाई हुई थी। कैप्टन शकील ने एक लम्हा तौक़िफ़ किया और उसने लॉक खोलकर दरवाजे का हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खोल दिया। जैसे उसने दरवाज़ा खोला, उसे दरवाजे के पास एक बूढ़ा आदमी गिरा हुआ दिखाई दिया। बूढ़ा बेहद दुबला पतला सा था और उसने सादा सा लिबास पहन रखा था, सफ़ेद रंग का लिबास जिस पर उसने नीले रंग की जर्सी पहन रखी थी और इसकी गर्दन पर पुराना और मैला सा मफलर लिपटा हुआ था। पैरों में पुराने जूते थे और इसकी दाढ़ी के सफ़ेद बाल बेहद बड़े हुए थे। वो शक्ल सूरत से भारी तो नहीं, लेकिन इंतहाई निचले तबके का फ़र्द दिखाई दे रहा था। बूढ़े की आंखों के हल्के अंदर को धंसे हुए थे, उसके गाल भी पिचके हुए थे और उसका रंग जर्दी माइल हो रहा था, जैसे वो शदीद बीमार हो या फिर वो कई रोज़ का भूखा हो। वो ज़मीन पर बिल्कुल साकित पड़ा था, अलबत्ता उसका सीना फूल और पिचक रहा था, जिसे पता चलता था कि वो सांस ले रहा है और शायद वो नकाहत ज़दा होकर वहाँ गिर गया था। कैप्टन शकील हैरत भरी नज़रों से इस बूढ़े को देख रहा था। वो इस बूढ़े को नहीं जानता था। उसने इधर उधर देखा, लेकिन इर्द गिर्द के फ्लैटों के दरवाजे बंद थे और वहाँ मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। कैप्टन शकील बूढ़े पर झुका और इसके दिल की धड़कन और इसकी नब्ज़ चेक करने लगा। बूढ़े के दिल की धड़कन और नब्ज़ बेहद कम रफ्तार से चल रही थी।
कैप्टन शकील ने बूढ़े को हिलाया जुलाया, लेकिन वो बेहोश था। उसका जिस्म सर्दी से अकड़ा हुआ मालूम हो रहा था। उसी लम्हे कैप्टन शकील की नज़र बूढ़े की गर्दन पर पड़ी। ये देखकर वो चौंक पड़ा कि बूढ़े की गर्दन में एक बारीक सी सुई चुभी हुई थी। कैप्टन शकील ने चुटकी से उसकी गर्दन में गड़ी हुई सुई खींच कर निकाली। सुई देखकर उसने बेइख्तियार होंठ भींच लिए। ये सुई नेडल थ्रोगन से फायर की गई हुई सुई थी कि जिसके सिरे पर ऐसा मवाद या जहर लगा होता है जिससे इंसान या तो बेहोश हो जाता है या फिर हलाक। बूढ़े को चूंकि सांस चल रहा था, इसलिए कैप्टन शकील को लग रहा था कि सुई बेहोश करने वाला था, वरना आमतौर पर नीडल थ्रोगन से फायर की जाने वाली सुई पर साइनाइड लगाया जाता था, जिससे एक लम्हे में ताकतवर से ताकतवर इंसान की भी मौत वाक़ हो जाती थी। उसकी हालत ज़्यादा ख़राब हो रही है, मुझे इसे अंदर ले जाना पड़ेगा, कैप्टन शकील ने बड़बड़ाते हुए कहा। इसने बूढ़े के पहलू में हाथ डालकर उसे उठाया और फिर मुड़कर वो इसे अंदर ले आया। अंदर आते ही उसने पैर मारकर दरवाज़ा बंद कर दिया था, जिस पर ऑटोमेटिक लॉक लगा हुआ था। बूढ़े को लेकर कैप्टन शकील सिटिंग रूम में गया। हीटर की वजह से चूंकि सिटिंग रूम गर्म था, इसलिए कैप्टन शकील ने बूढ़े को लाकर वहां मौजूद एक सोफे पर लिटा दिया। चंद लम्हे कैप्टन शकील बूढ़े को देखता रहा, फिर वो बूढ़े को एक बार फिर हिलाने जुलाने लगा। उठो बाबा, क्या हुआ है तुम्हें, उठो, कैप्टन शकील ने इसे कंधों से झिंझोड़ते हुए कहा। लेकिन बूढ़े के जिस्म में कोई हरकत ना है। उस पर बेहद नकाहत तारी थी और वो तवील बेहोशी की हालत में चला गया था। बूढ़े का लागरपन देखकर कैप्टन शकील को इस पर बेहद तरस आ रहा था। वो बूढ़े को मदद करना चाहता था, लेकिन बूढ़ा आंखें खोलने का नाम ही नहीं ले रहा था। कैप्टन शकील सोचने लगा कि चंद लम्हे सोचता रहा, फिर वो बूढ़े के करीब से उठा और किचन की तरफ बढ़ता चला गया। उसने किचन से एक गिलास में पानी लिया और दोबारा बूढ़े के करीब आ गया। बूढ़ा चूंकि बेहद कमज़ोर और लागिर था, इसे कैप्टन शकील उसकी नाक और मुंह पकड़कर उसका सांस रोककर उसे होश में लाना नहीं चाहता था। सांस रुकने की वजह से बूढ़े की लागरी की वजह से उसका दम घुट सकता था और बेहोश आने की बजाय वो हलाक भी हो सकता था। और इसने भी कैप्टन शकील ने इस पर पानी के छींटे मारकर ही उसे होश में लाने का इरादा किया था। बूढ़े के पास आकर कैप्टन शकील ने एक हाथ में गिलास का थोड़ा सा पानी उंडेल कर बूढ़े के चेहरे पर छींटे मारे। छींटे पड़ते ही बूढ़े के जिस्म को झटका लगा। उसके चेहरे पर तकलीफ के तासुरात नमूदार हुए। उसने एक लम्हे के लिए आंखें खोली और फिर बंद कर ली। ये देखकर कैप्टन शकील ने इस बार फिर पानी के छींटे मारे तो इस बार बूढ़ा यूं उठकर बैठ गया जैसे किसी ने उसे कंधों से पकड़कर उठाकर बिठा दिया हो। मैं कहाँ हूँ, तुम कौन हो? बूढ़े ने हैरत भरी नजरों से पहले कैप्टन शकील और फिर सिटिंग रूम की तरफ देखते हुए कहा। उसके लहजे में बेपनाह हकलाहट थी और वो इस किस्म बुरी तरह से कांप रहा था जैसे वो इसे शदीद सर्दी लग रही हो। मुझे अपना दोस्त समझें और यह बताएं कि आप कौन हैं और आपने मेरे ही दरवाजे के कॉल बेल क्यों बजाई थी? कैप्टन शकील ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। बूढ़े अब यकटक कैप्टन शकील की तरफ देख रहा था। उसकी आंखों में अजीब सी मरवी छाई हुई थी। तुम कैप्टन शकील हो ना? बूढ़े ने लड़ते हुए लहजे में कहा तो कैप्टन शकील बेइख्तियार चौंक पड़ा। ओह, तो आप मेरा नाम भी जानते हैं? कैप्टन शकील ने हर भरे लहजे में कहा। हाँ, मेरी आंखें कभी धोखा नहीं खा सकती। तुम कैप्टन शकील ही हो जो पाक एशिया के लिए काम करता है। बोलो, ये सच है ना? तुम पाक सीक्रेट सर्विस के लिए काम करते हो ना? बस तुम इस बात की तस्दीक कर दो कि मैं जो कह रहा हूँ वो गलत नहीं है, बूढ़े ने कहा और कैप्टन शकील ने बेइख्तियार होंठ भींच लिए। आप कहना क्या चाहते हैं? कैप्टन शकील ने इस बार बूढ़े को गहरी नज़रों से देखते हुए कहा। तो मेरी बात का जवाब दो और जल्दी करो, मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, मैं मर रहा हूँ। मरने से पहले मैं एक राज तुम्हारे हवाले करना चाहता हूँ और मैं नहीं चाहता कि वो राज तुम्हारे हवाले करने से पहले ही मैं हलाक हो जाऊँ, बूढ़े ने इंतहाई बेचैन लहजे में कहा।
कौन सा राज? कैप्टन शकील ने कहा। जब तक तुम मुझे इस बात का यकीन नहीं दिलाओगे कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के लिए काम करने वाला कैप्टन शकील हो तुम, उस वक्त तक मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा। बूढ़े ने इस तरह से लड़सते हुए लहजे में कहा। अच्छा ठीक है, मैं कैप्टन शकील ही हूँ और मैं पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के लिए काम करता हूँ। और कुछ? कैप्टन शकील ने सर झटक कर कहा। बूढ़ा बेहद कमज़ोर और लागे था और इसकी हालत इस कदर ख़राब थी कि कैप्टन शकील उसे झूठ नहीं बोलना चाहता था, इसलिए उसने बूढ़े को सच बता दिया था। बहुत खूब, बहुत खूब, मैं बहुत खुश हूँ कि मैं मरने से पहले अपनी मंजिल तक पहुँच गया हूँ। अब अगर मुझे मौत भी आ जाए तो मुझे इसकी कोई परवाह नहीं होगी। बूढ़े ने कहा। कुछ नहीं होगा आपको, अगर आप कहें तो मैं आपको अभी और इसी वक्त एक अच्छे किसी अस्पताल में ले जाता हूँ। अस्पताल के ट्रीटमेंट की सारी जिम्मेदारी मेरी ही होगी, कैप्टन शकील ने हमदर्दाना लहजे में कहा। नहीं, मेरा अब किसी अस्पताल में जाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। म्यांग मेरे जिस्म की नस नस में समा चुका है और मेरे अंदर टूट फूट शुरू हो चुकी है। अब बस कुछ ही देर की बात है, मियांग मेरे दिमाग के शरियानों को ख़त्म कर देगा और मुझ पर हैमरेज का अटैक हो जाएगा और मैं हलाक हो जाऊंगा। बूढ़े ने दोनों हाथों से अपना सर थामते हुए कहा। मियांग, आपका मतलब है कि मियांगी नामी स्याह छिपकलियों का जहर? ये छिपकलियाँ तो जनूबी अफ्रीका के घने जंगलों में पाई जाती हैं, कैप्टन शकील ने कहा। हाँ, वो मुझ पर नीडल थ्रोगन से हमला कर रहे थे और इनकी थ्रो हुई थी, एक सुई मेरी गर्दन में घुस गई थी। इस सुई पर मियांगी स्याह छिपकलियों का जहर लगा हुआ था जो मेरे खून में शामिल हो चुका है। इस जहर का असर तेज़ी से नहीं होता, ये खून के सुर्ख खलियात को पहले सब्ज करता है और फिर जैसे ही सब्ज खून इंसानी दिमाग की रगों में जाता है, वहाँ जाकर सब्ज खून जलना शुरू हो जाता है और फिर इंसानी दिमाग की रगें फट जाती हैं, जिससे ताकतवर से ताकतवर इंसान भी हलाक हो जाता है। इस जहर का दुनिया में कोई इलाज नहीं है। इसी जहर की वजह से मैं तुम्हारे फ्लैट के बाहर गिर के बेहोश हो गया था और अब अब बस कुछ ही देर की बात है, तुम्हारे सामने मेरी सब्ज लाश पड़ी होगी। बूढ़े ने कहा। ओह, मगर आप पर किसने मियांगी जहर वाली सुई थ्रो की है? कौन है आपके पीछे? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। इन सब सवालों का जवाब देने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है कैप्टन शकील। तुम्हारे लिए मेरे पास एक लिफाफा है जो पक्षी सीक्रेट सर्विस के चीफ एक्स्ट्रो के लिए है। उसे तुमने अपने पास संभाल कर रख लो और उसे हर हाल में तुमने इसे अपने कैप्टन चीफ एक्स्ट्रो को तक पहुंचाना है। याद रखना, ये लिफाफा किसी और के हाथ नहीं आना चाहिए, बूढ़े ने कहा और उसने जर्सी के नीचे अपने लिबास के किसी खुफिया जेब में हाथ डाला और फिर उसने जेब से एक मुड़ा तोड़ा सील्ड लिफाफा निकाल के कैप्टन शकील की तरफ बढ़ा दिया। कैप्टन शकील ने उसे लिफाफा लिया और उसे उलट पुलट कर देखने लगा। क्या है इसमें? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। आधा चेहरा, बूढ़े ने कहा और कैप्टन शकील चूंक कर इसकी तरफ देखने लगा। आधा चेहरा, क्या मतलब? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, इस लिफाफे में एक नेगेटिव है जिस पर दज्जाल का आधा चेहरा है। इस तो तुम इस दज्जाल का हाफ फेस भी कह सकते हो। दज्जाल के हाफ फेस में पक्ष सीक्रेट सर्विस के खिलाफ एक भयानक और इंतहाई खौफनाक साजिश का राज छुपा हुआ है। एक्स्ट्रो के नेगेटिव दे देना और इससे कहना कि वो किसी तरह से मेरे भाई को तलाश करे। दूसरा नेगेटिव उसके पास है और इस नेगेटिव में दज्जाल के चेहरे का दूसरा हिस्सा बना हुआ है। जब दज्जाल का पूरा चेहरा प्रिंट होगा तो उसके सामने वो सारी साजिश बेनकाब हो जाएगी जिससे पाकिस्तान की सलामती की खदशात लाहक हो गए हैं, बूढ़े ने कहा। तो कैप्टन शकील हैरत से उसकी शक्ल देख रहा था। बज़ाहिर बूढ़ा और बेकारी नजर आने वाला आदमी उसे पक्ष के खिलाफ होने वाले भयानक और खौफनाक साजिश के बारे में बताने की कोशिश कर रहा था, जैसे वो किसी मुल्क का एजेंट हो या किसी एजेंट का करीबी साथी हो। दज्जाल, ये दज्जाल कौन है? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम दज्जाल को नहीं जानते, वो दुनिया का ऐसा फितना है जो पूरी दुनिया को तबाही से दो चार कर सकता है, बूढ़े ने कहा।
हूँ हूँ, आप शायद उस दज्जाल की बात कर रहे हैं जो इस्लामी रवायात के मुताबिक आलम इस्लाम के लिए तबाही का बाइस बन कर आएगा और उसके पीछे याजूज और माजूज की पूरी फ़ौज होगी और वो वक्त कुर्ब क़यामत का होगा और उस वक्त पूरी दुनिया में सिवाय याजूज और माजूज के कोई नहीं होगा और तो मुसलमानों को हलाक कर देंगे और हर तरफ दज्जाल का फितना फैल जाएगा, कैप्टन शकील ने कहा। हाँ, मैं एक ऐसे शैतान की बात कर रहा हूँ जो इस वक्त का दज्जाल है और इस वक्त वो आलम इस्लाम के लिए बहुत बड़ा फितना बनने जा रहा है, बूढ़े ने कहा। हूँ हूँ, मेरी समझ में आपकी कोई बात नहीं आ रही, आखिर आप हैं कौन और कहाँ से आए हैं? कैप्टन शकील ने सर झटक कर बुरी तरह से उलझते हुए लहजे में कहा। याजूज, बूढ़े ने कहा तो कैप्टन शकील बुरी तरह से उछल पड़ा। याजूज क्या मतलब, ये क्या आपका नाम है? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, और मेरे भाई का नाम माजूज है। एक्स्ट्रा को मेरे भाई माजूज को ढूंढना पड़ेगा कि दज्जाल की आधी तस्वीर का नेगेटिव उसी के पास है। मैं फिर कह रहा हूँ कि जब तक ये तस्वीर मुकम्मल नहीं होगी उस वक्त तक दज्जाल के फितने की साजिश बेनकाब नहीं होगी और दुनिया को कोई फ़र्क नहीं जान सकेगा कि दज्जाल कौन है, वो पाकिस्तान की पूरी दुनिया के मुसलमान के खिलाफ क्या साजिश कर रहा है। बूढ़े याजूज ने कहा। आपका ताल्लुक किसी गैर मुल्की एजेंसी से है? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। ऐसा ही समझ लो, याजूज ने कहा। ऐसा ही समझ लो, इसका मतलब क्या हुआ? कैप्टन शकील ने हैरत भरा लहजे में कहा। तुम इन बातों को छोड़ो और ये लिफाफा अपने चीफ एक्स्ट्रो तक पहुंचा देना। जब वो दज्जाल की तस्वीर मुकम्मल कर लेगा तो इसे हर बात का खुद ही समझ आ जाएगी। इस वक्त म्यांग की वजह से मेरे सर को शदीद तकलीफ हो रही है और ये तकलीफ मेरे लिए काबिल बर्दाश्त होती जा रही है। मैं तुम्हें सब कुछ बताना चाहता हूँ, लेकिन उसके लिए शायद मेरे पास अब वक्त नहीं है, याजूज ने कहा और उसने दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। उसके चेहरे पर शदीद अजियत के तासुरात नुमायां थे, जिससे वाकई उसका सर दर्द से फटा जा रहा हो। आप मुझे ये तो बता सकते हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ क्या साजिश की जा रही है और साजिश के पीछे किसका हाथ है? क्या ये साजिश गैर मुल्की है या इसके पीछे किसी मखसूस एजेंट का हाथ है? कैप्टन शकील ने एक ही सांस में याजूज से कई सवाल करते हुए कहा, लेकिन याजूज ने उसकी बात का कोई जवाब न दिया। इसकी आंखें अचानक सुर्ख होना शुरू हो गई थी और इसकी तेज़ तेज़ सांस लेना शुरू कर दिया था, जैसे इसमें बोलने की सकत ना हो। पानी, मुझे पानी पिलाओ, याजूज ने लरज़ते हुए कहा तो कैप्टन शकील ने साइड में रखा हुआ पानी का ग्लास उठाया और बूढ़े के मुंह से लगा दिया। बूढ़ा गटागट पानी पीता चला गया। उसने एक ही सांस में सारा पानी पी लिया था। और मुझे और पानी चाहिए जल्दी, याजूज ने एक बार फिर दोनों हाथों से अपना सर पकड़ते हुए कहा। उसका चेहरा पके हुए टमाटर की तरह सुर्ख होता चला जा रहा था, जैसे वो शदीद अजियत में मुब्तला हो और इस अजियत की वजह से उसके साथ जिस्म का सारा खून सिमट कर उसके चेहरे पर आ गया हो। एक एक मिनट में लाता हूँ, कैप्टन शकील ने कहा और फिर वो तेज़ी से उठ के किचन की तरफ दौड़ गया। किचन में जाकर उसने पानी से भरा हुआ जग उठाया और उसे लेकर दौड़ता हुआ वापस बूढ़े के पास आ गया। उस वक्त तक याजूज सोफे पर दोबारा लेट गया था और उसका जिस्म यूं फड़कना शुरू हो गया था जैसे वो इसकी गर्दन किसी कंध छुरी के साथ काटी जा रही हो। ओ ओ ये क्या हुआ? इसकी हालत तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, कैप्टन शकील ने बुखराए हुए लहजे में कहा। याजूज की आंखें फटी हुई थीं और इसकी आंखें जो पहले खून की तरह सुर्ख हो रही थी अब गहरे सब्ज रंग की हो गई थी और सब्ज रंगत इसके चेहरे पर भी फैलती चली जा रही थी। उसे दोनों हाथों से अपना सर इस तरह पहन चुका था जैसे उसका सर दर्द से फटा जा रहा और इसके लिए तकलीफ नाकाबिले बर्दाश्त हो गई हो। वो बुरी तरह से तड़प रहा था और इसी हाल में देखकर कैप्टन शकील बौखला गया और परेशानी के आलम से इधर उधर देखने लगा जैसे उसकी समझ में न आ रहा हो कि वो इस बूढ़े के कैसे और क्या मदद कर सकेगा। उसी लम्हे याजूज के हलक से खड़खड़ाती हुई आवाज़ निकली और दूसरे लम्हे कैप्टन शकील ने उसकी नाक, मुंह और कानों से सब्ज रंग का मवाद निकलते हुए देखा। ओह मेरे खुदा, लगता है इसके दिमाग में रगें फट गई हैं और मियाँ की जहर की वजह से उसका खून सब्ज हो गया है और जिसके कानों, नाक और मुंह से बाहर आ रहा है।
कैप्टन शकील ने बौखलाए हुए लहजे में कहा। उसी लम्हे याजूज ने एक जोरदार हिचकी ली और फिर वो साकित होता चला गया। उसकी आंखें खुली हुई थीं जो कैप्टन शकील पर जमी हुई थी और बेनूर होती जा रही थीं। याजूज को इस तरह अचानक साकित होते देखकर कैप्टन शकील दम बखुद रह गया था। वो आंखें फाड़ फाड़ कर याजूज की लाश देख रहा ही था कि इसी लम्हे एक बार फिर कॉल बेल की घंटी बज उठी। बज घंटी बजने की आवाज़ सुनकर कैप्टन शकील यूं उछल पड़ा जैसे अचानक उसके सर पर बम फट पड़ा हो। कैप्टन हमीद ने अपने फ्लैट में ड्रेसिंग टेबल के शीशे के सामने खड़े होकर अपनी टाई की नॉट चेक की और फिर अपने सरापे के जायजा लेते हुए वो बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। उसने नेवी कलर का थ्री पीस सूट और सफ़ेद और नीली लाइटिंग वाली टाई बांधी हुई थी। क्लीन शेव करके उसने बालों को मखसूस अंदाज में सेट कर रखा था, जिससे उसकी शख्सियत बेहद निखरी हुई और पुरकशिश दिखाई दे रही थी। गुड शो, ये होता है प्रिंस चार्मिंग। अब मैं देखता हूँ कि लेडी माया किस तरह मुझ पर तवज्जो नहीं देती। मेरी पुरकशिश शख्सियत देख कर तो हसीन आलम भी मुझ पर मेहरबान हो जाएगी, फिर भला लेडी माया क्या चीज़ है। कैप्टन हमीद ने अपने सरापे पर नज़र डालते हुए बड़े फ़ाखराना लहजे में कहा। उसने कोट के बंद बटन किए और फिर उसने ड्रेसिंग टेबल से हेयर ब्रश उठाया और उससे अपने बाल संवारने लगा। बाल संवारते हुए उसने मखसूस धुन पर सीटी बजाना शुरू कर दी थी। बाल सेट करते हुए उसने हेयर ब्रश ड्रेसिंग टेबल पर रखा और फिर उसने साइड पर पड़ा हुआ अपना वॉलेट उठाया। वो खासा फूला हुआ था और फिर वो वॉलेट कोट के अंदरूनी जेब में रखता हुआ बैरून दरवाजे की जानिब बढ़ता चला गया। उस दरवाजे के पास जाकर उसने लॉक खोला और हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खुला ही था कि उस दरवाजे के बाहर गोश्त का पहाड़ दिखाई दिया। गोश्त के पहाड़ को देखते ही कैप्टन हमीद के चेहरे पर बौखलाहट फैल गई और उसने फ़ौरन दरवाज़ा बंद कर दिया। यह बाल इस वक्त कहाँ से टपक पड़ा है? कैप्टन हमीद ने होंठ भींचते हुए कहा। दरवाजे पर गोश्त का पहाड़ कासिम ही था, जिस पर नजर पड़ते कैप्टन हमीद ने दरवाज़ा बंद कर दिया था। जैसे ही उसने दरवाज़ा बंद किया उसी लम्हे बाहर से कासिम के जोर जोर से दरवाज़ा धड़धड़ाने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे देख कर तुमने दरवाज़ा क्यों बंद कर दिया है? बोलो। मैंने तो दरवाज़ा तोड़ मोड़ कर अंदर दाखिल हो जाऊंगा। बाहर से कासिम की धड़ाती आवाज़ सुनाई दी। मैं घर पर नहीं हूँ, कैप्टन हमीद ने रूहान से लहजे में कहा। तुम घर पर नहीं हो तो तुम्हारा भूत है क्या जो जिसने मुझे शक्ल दिखाई दी थी और अब बोल भी रहा है? कासिम ने इसी अंदाज में कहा। तुम जाओ, मुझे अभी तुमसे कोई बात नहीं करनी है, कैप्टन हमीद ने परेशानी के आलम में कहा। उसी वक्त एक लड़की से मिलने जा रहा था और इस दौरान कासिम का टपक पड़ना जिसे उसके लिए बदशगुनी का बायस बन गया था। वो जानता था कि एक बार कासिम अंदर आ गया तो फिर ना खुद जाएगा और ना ही उसे कहीं जाने देगा, इसीलिए उसने कासिम की शक्ल देखते दरवाज़ा बंद कर दिया था। कोई बात नहीं करनी, मुझसे बात करने में तुम्हें शर्म आती है क्या? खोलो दरवाज़ा, फिर ना कहना कि मैं दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ गया हूँ, खोलो। कासिम ने गुस्से से दरवाज़ा पीटते हुए कहा। गुस्से के साथ उसके लहजे में परेशानी भी टपकती हुई दिखाई दे रही थी। आखिर तुम्हें क्या मसला है, आए क्यों हो यहाँ? कैप्टन हमीद ने उसी लहजे में कहा। दरवाज़ा खोलोगे तो बताऊंगा कि मैं यहाँ किस लिए आया हूँ। चलो जल्दी करो, मेरा गुस्सा बढ़ता जा रहा है, ऐसा ना हो कि मैं सचमुच दरवाज़ा तोड़ दूँ, कासिम ने कहा। कैप्टन हमीद ने रिस्ट वॉच देखी तो उसकी परेशानी पर शिकनें फैल गई थी। उसके आने का वक्त हो रहा था, अगर वहाँ जाने में मुझे देर हो गई तो मेरा इंतज़ार करना भी नागवार न करेगी और मुझे वहाँ ना देखकर वापस चली जाएगी, कैप्टन हमीद ने गुस्से और परेशानी से बड़बड़ाते हुए कहा। उसकी समझ में ना आ रहा था कि वो गेंदे कासिम को वहां से कैसे भगाए। ठीक है ना खोलो दरवाज़ा, मैं भी अभी फरीदी साहब को फ़ोन लगाता हूँ और वही आकर तुमसे दरवाज़ा खुलवाएंगे और अब उनके सामने ही तुम बात करें ना, कासिम ने गुस्सीले लहजे में कहा।
अरे बाप रे, कर्नल फरीदी को फ़ोन ना मिलाना, वो सचमुच यहाँ आ जाएंगे, फिर मेरा यहाँ से निकलना मुश्किल हो जाएगा। इससे तो यही बेहतर है कि दो मिनट के लिए तुम्हें ही भुगत लूँ। कैप्टन हमीद ने कर्नल फरीदी का नाम सुनकर बौखलाए हुए लहजे में कहा और साथ ही उसने लॉक हटाकर दरवाज़ा खोल दिया। जैसे उसने दरवाज़ा खोला, कासिम के साउंड की तरह धड़कता हुआ अंदर आ गया था। उसे अंदर आते ही देखकर अगर कैप्टन शकील फ़ौरन साइड में ना होता तो वो कासिम के फूले हुए पेट से टकरा कर कई फुट ऊंचा उछल कर दूर जा गिरता। आप खोला है ना दरवाज़ा तुमने, मेरे लिए फरीदी साहिब का नाम वही काफ़ी होता है। अब बताओ तुमने मुझे देख कर दरवाज़ा क्यों बंद किया था और ये क्या तुम इस कदर बने ठने हुए क्यों हो? अपने वलीमे शलीमे पर जा रहे हो क्या? ओ समझा, तुम ज़रूर किसी फल फ्रूटी से मिलने जा रहे हो ना, इसलिए तो तुम मुझे देखकर दरवाज़ा बंद कर दिया था। बोलो, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? तुम फल फ्रूटी से ही मिलने जा रहे हो ना? बोलो, कौन है वो फल फ्रूटी जिसे तुम अकेले अकेले मिलने जा रहे थे? बोलो, जवाब दो, मुंह क्यों बंद है तुम्हारा? बोलो। कासिम ने अंदर आते ही जो बोलना शुरू कर दिया उसके मुंह में जुबान के बजाय टेप रिकॉर्डर फिट होकर जो मुसलसल बजता ही चला जा रहा था। वो कैप्टन हमीद का हुलिया देखकर उछल पड़ा था, जैसे उसे यकीन इस होना हो कि इस हुलिये में कैप्टन हमीद भी किसी फल फ्रूटी से ही मिलने जा रहा हो। मैं किसी फल फ्रूटी से नहीं मिलने जा रहा था, कैप्टन हमीद ने कहा। तो फिर इस तरह तुम दूल्हे मियाँ क्यों बने बैठे हो? ऐसे लिबास वबास तुम उस वक्त ही पहनते हो जबकि तुम फल फ्रूटी से मिलने जा रहे हो, और वो भी अकेले अकेले। कासिम ने उसके लिबास की तरफ देखते हुए हाथ नीचा कर कहा। मैं कर्नल फरीदी के हुक्म से एयरपोर्ट जा रहा था। इंटरनेशनल फ्लाइट से उनके कुछ मेहमान आ रहे हैं, मुझे उन्हें रिसीव करना है और जाहिर है कि गैर मुल्की मेहमानों को रिसीव करने के लिए मैं आम लिबास में तो नहीं जा सकता था। कैप्टन हमीद ने मुंह बनाकर बात करते हुए कहा। किस फ्लाइट से आ रहे हैं फरीदी साहब के मेहमान वहाँ? कासिम ने कहा। कुरान से, कैप्टन हमीद ने एक मुल्क का नाम लेते हुए कहा। मुझे अहमक बनाते हो कासिम दी ग्रेट को, तुम्हें मेरे सर पर सींग उगते हुए दिखाई देते हैं या फिर तुम्हें मेरी दुम दिखाई दे रही है जो मुझे चक्कर देने की कोशिश कर रहे हो? कासिम ने उसे तेज नजरों से घूरते हुए कहा। बने बनाए को मैं मजीद क्या बनाऊंगा? कैप्टन हमीद ने बड़बड़ाते हुए लहजे में मुंह बनाकर कहा। क्या कहा? फिर से कहना, मैंने सुना नहीं। कासिम ने कान पर हाथ रखते हुए कहा जैसे वो ऊंचा सुनता हो। मैंने ऐसा क्या कह दिया जो तुम खुद को अहमक कह रहे हो, समझना शुरू हो गए हो? कैप्टन हमीद ने मुंह बनाकर कहा। मुझे पूरे मुल्क के इंटरनेशनल फ्लाइट के स्केड्यूल मालूम होते हैं। मैं जानता हूँ कि किस मुल्क से कौन सी फ़्लाइट किस दिन और किस वक्त आती है। आज संडे है और संडे को क्रॉन से कोई फ़्लाइट नहीं आती। कासिम ने बूढ़ी औरत की तरह हाथ नीचाते हुए कहा। तुम तो बाल की खाल उतार रहे हो, मेहमान चार्टर तैयारे से आ रहे हैं और चार्टर तैयारा तो कोई स्केड्यूल नहीं होता, कैप्टन हमीद ने कहा। अच्छा फिर ठीक है, चलो फिर मैं भी तुम्हारे साथ एयरपोर्ट चलता हूँ, ज़रा मैं भी तो देखूँ कि फरीदी साहब के ऐसे कौन से मेहमान आ रहे हैं जिनके लिए तुम दूल्हे मियाँ बनकर जा रहे हो। कासिम ने कहा तो कैप्टन हमीद के चेहरे पर गुस्सा उभरा था। ज़रूरी नहीं कि हर जगह गधों की तरह मैं तुम्हें अपने साथ हाँकता फिरूँ, कैप्टन हमीद ने कहा। तो क्या हुआ, गधों के साथ कम्हार का होना भी तो ज़रूरी है, वरना गधे इधर उधर मुंह मारना शुरू कर देते हैं। तुम खुद को गधा समझना और मुझे कम्हार बन जाना बेहतर रहेगा, कासिम ने कहा। और कैप्टन हमीद उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरने लगा। कासिम ने बुरी खूबसूरती से उसका जुमला उसी पर उल्ट दिया था। नहीं, मैं तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा सकता, कैप्टन हमीद ने सख्त लहजे में कहा। क्यों क्यों नहीं लेकर जा सकते तुम मुझे अपने साथ? क्या मैं तुम्हारे साथ जाकर फरीदी साहब के मेहमानों को खा जाऊंगा या वो मुझे मेरी शक्ल देखकर दौड़ जाएंगे? कासिम ने इससे भी ज़्यादा उसे तेज़ नज़रों से घूरते हुए कहा।
फरीदी साहब ने मुझे मेहमानों को अकेले रिसीव करने का हुक्म दिया है और तुम जानती हो कि फरीदी साहब का मैं कोई हुक्म नहीं टालता, जैसा वो हुक्म देते हैं मैं सिर्फ इस पर अमल करता हूँ। कैप्टन हमीद ने मुंह बनाकर कहा। मैं जानता हूँ तुम फरीदी साहब के हुक्मों पर कितना अमल करते हो, मेरे साथ तुम चार सौ बीसी मत करो। मैं जानता हूँ कि तुम एयरपोर्ट नहीं जा रहे हो और ना ही कोई फरीदी साहब का मेहमान आ रहा है। तुम उसे छुपकर किसी फल ब्यूटी से मिलने ही जा रहे हो। जो मैं हूँ मैं तुम्हें अकेले नहीं जाने दूंगा। तुम जहाँ भी जाओगे मैं तुम्हारे साथ चिपका चिपका जाऊँगा। कासिम ने दाएं बाएं सर मारते हुए कहा। क्यों, कोई ज़बरदस्ती है क्या? कैप्टन हमीद ने चिढ़कर कहा। हाँ, ये ज़बरदस्ती कर लो, जो तुम्हें करना है कर लो, मगर मैं तुम्हें अकेले नहीं जाने दूंगा। कासिम ने इसी अंदाज में कहा। हूँ हूँ, ये बताओ कि तुम इस वक्त अचानक आफत की तरह क्यों टपक पड़े हो? तुम्हें मुझसे कोई काम था क्या? कैप्टन हमीद ने उसकी नकल उतारते हुए कहा। काम? ओ हाँ, बातों बातों में मैं भूल ही गया कि मैं यहाँ क्यों आया था। कासिम ने चौंक कर कहा। ये कहते हुए अचानक उसके चेहरे पर खौफ उमड़ आया था और उसके जिस्म में लर्जिश होना शुरू हो गई थी और उसकी अचानक बदलती हुई हालत देखकर कैप्टन हमीद बेइख्तियार चौंक पड़ा। क्या हुआ, तुम्हारे चेहरे पर अचानक हवाइयाँ क्यों उड़ने लगी हैं? रात को इसी फल फीटे के भूत ने आके तुम्हें डराया था? कैप्टन हमीद ने हैरत भरे लहजे में कहा। बूढ़े का भूत? कहाँ देखा है तुमने बूढ़े का भूत और तुम कह क्या रहे हो? कैप्टन हमीद ने कहा। वो मुझसे कुछ कहकर तो देखता, मैं उसकी हड्डियां ना तोड़ देता। मगर वो खामोश है, कुछ बोलता ही नहीं। मेरी कार में खून से लथपथ पड़ा है, उसकी आंखें खुली हुई हैं, वो मुझे ऐसी नज़रों से देख रहा है जिससे वो मुझे नज़रों ही नज़रों में खा जाएगा। कासिम ने लरज़ते हुए लहजे में कहा। खून में लथपथ? तुम्हारा मतलब है कि तुम्हारी कार में किसी इंसान की लाश पड़ी हुई है? कैप्टन हमीद ने चौंकते हुए कहा। लाश का नाम मत लो, लाश का सुनते ही मेरे औसाक कता हो जाते हैं। बस वो मेरी कार की पीछे सीट पर लेटा हुआ है, उसके सीने में दो सुराख हैं जिससे खून निकल निकल कर मेरी कार में फैल गया है और तुम जानते हो कि खून देखकर मेरी वैसे ही तबीयत खराब हो जाती है। कासिम ने कहा। कौन है वो बूढ़ा जिसकी लाश तुम्हारी कार में पड़ी हुई है और वो कार कहाँ है? कैप्टन हमीद ने कहा। मुझे मुझे क्या मालूम कि किसकी लाश है, वो मेरा कोई अजीज़ नहीं है और मैं कार नीचे सड़क पर ही छोड़ आया था, नीचे जाकर खुद ही देख लो। कासिम ने कहा। नीचे मतलब वो कार फ्लैट के बाहर है? कैप्टन हमीद ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, आज मैं गप शप लगा के तुम्हारे पास आ रहा था, आज ड्राइवर नहीं आया था तो मैंने सोचा कि चलो आज कार मैं खुद ही ड्राइव कर लेता हूँ। चुनांचे मैंने गैराज से कार निकाली और मूड में बनता हुआ तुम्हारे फ्लैट के लिए पहुंचा था। अचानक मैंने बैक मिरर की पिछली सीट पर देखा तो मुझे वहाँ पर सफ़ेद कपड़ों में कोई लिपटा हुआ दिखाई दिया। मैंने फ़ौरन कार साइड पर रोकी और फिर जब मैंने पिछली सीट पर देखा तो मेरी रूह ही फना हो गई थी। पिछली सीट पर एक बूढ़ा बड़े मज़े से लेटा हुआ था, उसका लिबास खून से भरा हुआ था और उसके सीने पर स्याह रंग के दो निशान दिखाई दे रहे थे, जैसे किसी ने उसे मेरी कार में ही गोलियां मारकर हलाक कर दिया हो। बस मुझसे देखा नहीं गया तो मैं फ़ौरन कार से निकला और तुम्हारे फ्लैट की तरफ दौड़ता आ गया। कासिम ने तस्वीर बताते हुए कहा। जब तुमने कोठी से कार निकाली तो उस वक्त तुम्हें कार की लाश नज़र नहीं आई थी? कैप्टन हमीद ने कहा। नहीं, अगर नज़र आई होती तो मैं कार लाता ही क्यों? कोठी में दस कारें बेकार खड़ी पड़ी हैं, मैं लाश वाली कार ही वहाँ क्यों छोड़ता और दूसरी कार ले आता। कासिम ने कहा। क्या रास्ते में तुमने कहीं कार रोकी थी? मेरा मतलब है कि किसी काम के लिए तुम कहीं रुके थे? कैप्टन हमीद ने खास जसूस अंदाज में कासिम की तरफ देख कर सवाल करते हुए कहा। नहीं, मैंने कार तुम्हारे फ्लैट के सामने ही रोकी थी, वो भी जब मेरी इस लाश पर नजर पड़ी थी। कासिम ने कहा। इसका मतलब है कि लाश पहले से ही तुम्हारी कार में मौजूद है? कैप्टन हमीद ने सोचते हुए अंदाज में कहा। लेकिन मेरी कार में लाश आई कहाँ से? रात को कोठी पर मुहाफिज होते हैं और कोठी की हिफाजत के लिए हमने सिक्योरिटी के लिए गार्ड्स भी रखे हैं। मुहाफ़िज़ों और गार्ड्स के होते हुए कोई भी चोर भी कोठी में नहीं घुस सकता, फिर भला लाश वहाँ कैसे आ सकती है? कासिम ने इतराज़ करते हुए कहा।
ये मैं नहीं जानता, लेकिन तुम जो सूरत हाल बता रहे हो इससे तो यही लगता है कि तुम्हारी कार में लाश रात से ही मौजूद थी। अब वो लाश तुम्हारी कार में कैसे पहुंची, इसका जवाब तो इन्वेस्टिगेशन से ही मिल सकता है। अच्छा तुम यहाँ रुको, मैं एक नज़र तुम्हारी कार में मौजूद लाश को देख कर आता हूँ, जाने वो कौन है बेचारा जिसे तुम्हारी कलाकार में लाश बनकर सूखना पड़ रहा है। कैप्टन हमीद ने कहा, जैसे कासिम से जान छुड़ाने का मौका मिल गया हो। अगर वो लाश उठकर तुमसे लिपट गई तो कासिम ने खौफ लहजे में कहा तो मैं उसे लिपट जाऊंगा, मैं किसी लाश से डरता हूँ क्या? कैप्टन हमीद ने मुस्कुराते हुए लहजे में कहा। शक्ल वकल तो तुम्हारी खास नहीं है, लेकिन इस लिबास में तुम वाकई अफ्रीका के प्रिंस दिखाई दे रहे हो। कासिम ने जवाबन दांत निकाल कर कहा तो कैप्टन हमीद इसे घूरता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। ज़रा जल्दी करना और लाश कार से निकाल कर बाहर रख देना और किसी बग्घी को बुलाकर मेरी कार धुलवा देना ताकि मैं वापस जा सकूँ। खून से भरी हुई कार में वापस ले गया तो सब ये समझेंगे कि मैं खून की उल्टियाँ करता रहा हूँ, कासिम ने कहा। लेकिन कैप्टन हमीद ने उसकी बात पर कान न धरे और तेज़ी से वहाँ से निकलता चला गया। अभी वो फ्लैट से निकलकर नीचे सड़क पर आया ही था कि उसी लम्हे उसके सामने एक स्याह रंग की कार आकर रुकी। कार के शीशे ब्लाइंड थे और कार के फ्रंट पर स्याह रंग के एक ठोस चट्टानी पत्थर का मखसूस निशान बना हुआ था। इस कार को देखकर कैप्टन हमीद उछल कर पीछे हट गया। हो गया काम, अब क्या काम था जो ये दूसरे हज़रात भी आ टपके हैं। कैप्टन हमीद ने एक तेज सांस लेते हुए कहा। उसी लम्हे कार के साइड का शीशा हटा और कर्नल फरीदी की शक्ल दिखाई दी। ये कार कर्नल फरीदी की ही थी। कार पर बने हुए ठोस चट्टानी पत्थर से मुराद हार्ड स्टोन ही था। कहाँ की तैयारी है बरखुरदार? कर्नल फरीदी ने उसे देखकर मुस्कुराते हुए कहा। कुछ नहीं, मैंने कहाँ जाना है, आज संडे इसलिए बस वैसे ही मटर गश्त के लिए निकला था। कैप्टन हमीद ने मुंह बनाते हुए कहा। मटर गश्त के लिए, वो भी बेहतरीन तराश के सूट में, बहुत खूब। कर्नल फरीदी ने उसके शाना लिबास की तरफ देखकर तंज़ लहजे में कहा। क्यों, आपको मेरे लिबास पर कोई एतराज़ है क्या? कैप्टन हमीद ने कहा। वो बेहद बेचैन दिखाई दे रहा था। कासिम तो को तो वो झांसा देकर निकल आया था, लेकिन अब कर्नल फरीदी को सामने देखकर उसके सारे किस बल निकल गए थे। इसके लिए कर्नल फरीदी का झांसा देना नामुमकिन था। वो जिस लेडी माया से मिलने जा रहा था और उसे अब हाथों से निकलती हुई दिखाई दे रही थी। बड़े बेचैन दिखाई दे रहे हो, किसी को मिलने के लिए वक्त दे रखा है क्या? कर्नल फरीदी ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। ओ नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, संडे है इसलिए मैं तो सैर सपाटे का मूड बन रहा था। काफ़ी अरसे से मैं किसी ज़ू नहीं गया था, इसलिए सोच रहा था कि चलो आज ज़ू की सैर ही कर रहा हूँ और देखो कि वहाँ कौन कौन से नए जानवर आए हैं। कैप्टन हमीद ने कहा तो कर्नल फरीदी बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। अच्छा हुआ है जो तुम अभी तक ज़ू नहीं गए, अगर तुम वहाँ चले जाते तो ज़ू के इंतजाम में तुम्हें भी जानवर समझकर किसी पिंजरे में बंद कर देती और तुम पर बाकायदा अलग से टिकट लगा दिया जाता। कर्नल फरीदी ने कहा। मैं आपको जानवर दिखा देता हूँ क्या? कर्नल फरीदी की बात सुनकर कैप्टन हमीद ने नागवार लहजे में, जानवर नहीं हो लेकिन जानवर वाली हरकत ज़रूर की है तुमने। कर्नल फरीदी ने इसी तरह से मुस्कुराते हुए कहा। हूँ हूँ, मैंने कौन सी जानवर वाली हरकत की है जो आप मुझे जानवर कह रहे हैं? कैप्टन हमीद ने उसी लहजे में कहा। खर के बारे में जानते हो वो कौन सा जानवर होता है? कर्नल फरीदी ने कहा। मैं इतना भी जाहिल नहीं हूँ, मैं जानता हूँ कि खर फारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब गधा होता है। ओहो, क्या मतलब? क्या खर का लफ्ज़ आपने मेरे लिए इस्तेमाल किया है? कैप्टन हमीद ने पहले अपनी रो में कहा और फिर बुरी तरह से चौंक पड़ा। जाहिर है खर जैसी हरकतें करोगे तो मैं क्या सारी दुनिया ही तुम्हें खर दिमाग ही कहेगी और खर दिमाग किसी इंसान में नहीं बल्कि खरों में ही होता है। कर्नल फरीदी ने हंसते हुए कहा तो कैप्टन हमीद के चेहरे पर अब सचमुच गहरा गुस्सा आने लगा था। पहले ये तो फरमाएं कि मैंने खर वाली कौन सी हरकत की है जो आप मुझे इन अजीज रिश्तेदारों में शामिल करने पर तुले हुए हैं जो मेरे हैं ही नहीं। कैप्टन हमीद ने कहा। अपनी पतलून देखो, खुद ही समझ जाओगे। कर्नल फरीदी ने कहा तो कैप्टन हमीद ने चौंक कर अपनी पैंट की तरफ देखा और फिर वो बुरी तरह से बौखला गए। उसने जल्दी से पैंट उल्टी पहन ली थी।
ओ ओह, मैं ज़रा जल्दी में था, इससे पता नहीं चला। अरे बाप रे, अगर मैं इसी हालत में चला जाता तो मेरा क्या होता? कैप्टन हमीद ने बुरी तरह से बौखलाए हुए लहजे में कहा। इस हालत में चले जाते तो वो भी तुम्हें खर दिमाग ही कहती और तुम्हें हाँकती हुई ले जाती। कर्नल अफरीदी ने हंसते हुए कहा। वो वो कौन? कैप्टन हमीद ने चौंक कर कहा। वही जिसे तुम मिलने शानज़े होटल जा रहे हो, कर्नल अफरीदी ने कहा। और कैप्टन हमीद उसी बुरी तरह से उछला जैसे उसकी उल्टी पतलून खिसक कर नीचे गिर गई हो। शानज़े होटल? कौन सा शानज़े होटल? मैं तो किसी शानज़े होटल में नहीं जा रहा था, कैप्टन हमीद ने घबराए हुए लहजे में कहा। ड्रामा मत करो, मैं जानता हूँ कि तुम शानज़े होटल में लेडी माया से मिलने जा रहे थे और तुमने इसी बड़ी मिन्नत समाजत करके लंच के लिए मनाया था, कर्नल अफरीदी ने कहा। कर्नल अफरीदी की बात सुनकर कैप्टन हमीद का रंग उड़ गया। आप आपको ये सब कैसे पता चला? हाँ, कैप्टन हमीद ने खोए हुए अंदाज में कहा। मैं हर वक्त अपनी आंखें खुली रखता हूँ बरखुरदार, खासतौर पर तुम्हारे लिए, और तुम नींद में भी होते हो तो मुझे मालूम हो जाता है कि तुम किसके ख्वाब देख रहे हो, कर्नल अफरीदी ने मुस्कुरा कर कहा। तो कैप्टन हमीद बेइख्तियार हंस पड़ा। खुदा की पनाह, आप इंसान हैं, भूत जो मेरे ख्वाबों में भी पहुंच जाते हैं, कैप्टन हमीद ने कहा। इंसान और मुझे इंसान ही रहने दो, भूत ना बना वरना सबसे ज़्यादा मुझसे तुम्हें ही डर लगेगा, कर्नल अफरीदी ने कहा। अब कौन सा कम लगता है, कैप्टन हमीद ने बड़बड़ा कर कहा। कुछ कहा तुमने? कर्नल अफरीदी ने उसकी बात सुनकर जानबूझकर अनजान बनते हुए कहा। कुछ नहीं, आप बताएं, संडे के दिन आप अपने फ्लैट में आराम करने के बजाय यहाँ क्यों आए हैं? कोई काम था क्या मुझसे? कैप्टन हमीद ने सर झटक कर कहा। तुम्हारी पैंट सीधी करानी थी मुझे, इसलिए मैं यहाँ चला आया, कर्नल अफरीदी ने मुस्कुराते हुए कहा। थैंक यू, अब आप जाए, मैं फ्लैट में वापस जाकर पैंट सीधी करके पहनता हूँ और फिर कहीं जाऊँगा, कैप्टन हमीद ने कहा। नहीं नहीं, तो पैंट सीधी करके पहन कर आओ, तुम्हें मेरे साथ चलना है, मैं यहीं रुककर तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, कर्नल अफरीदी ने कहा। क्या मतलब, आप मुझे कहाँ ले जाना चाहते हैं? कैप्टन हमीद ने चौंक कर कहा। मेरे साथ चलोगे तो खुद ही जान लेना कि मैं तुम्हें कहाँ ले जाना चाहता हूँ, और ये कासिम की कार पर यहाँ क्या कर रही है? कर्नल अफरीदी ने कहा। उसकी नजर शहर साइड पर खड़ी कासिम की कार पर अब पड़ी थी। वो मेरी जान का दुश्मन है, वो भी आपकी तरह हड्डी में कबाब बनने के लिए आया था, कैप्टन हमीद ने मुंह बनाकर कहा। कबाब में हड्डी का तो सुना था बरखुरदार, ये हड्डी में कबाब कहाँ से आ गया? कर्नल अफरीदी ने हंसते हुए कहा। जहाँ से भी आया है बस आ गया है, आप रुके मैं अभी आया, कैप्टन हमीद ने कहा और मुड़कर वापस अपने फ्लैट की तरफ हो लिया। फिर कोई ख्याल आने पर वो रुका और वापस कर्नल अफरीदी की कार की तरफ मुड़ा। मेरे वापस आने तक आप एक नज़र जरा कासिम की कार के अंदर डालें, कैप्टन हमीद ने कहा। क्यों? कर्नल अफरीदी ने चौंक कर कहा। आप देखें तो सही, इस कार में आपके लिए एक तोहफा मौजूद है, कैप्टन हमीद ने मुस्कुराते हुए कहा और मुड़कर तेज तेज चलता हुआ अपने फ्लैट की तरफ बढ़ता चला गया। कर्नल अफरीदी चंद लम्हे से हैरत से ज़्यादा देखता रहा, फिर उसने कार साइड में ले जाकर रोकी और कार से निकलकर बाहर आ गया और फिर वो सड़क क्रॉस करता हुआ कासिम की जहाजी साइज कार की तरफ बढ़ता चला गया। कार के नज़दीक जाकर उसकी नज़र जैसे ही कासिम की कार की तरफ फैलती चली जा रही थी तो वो बेइख्तियार चौंक पड़ा। लाश? कर्नल अफरीदी के मुंह से निकला और वो कार में मौजूद उस लाश के हैरत से देखने लगा। वो बूढ़े आदमी की लाश थी जिसका लिबास खून से सुर्ख हो रहा था। बूढ़े की आंखें फटी हुई थी जैसे उसके जान शदीद अजियत से निकली हो। उसके सीने पर दो निशान भी जो थे गोलियों के। कॉल बेल की आवाज़ सुनकर कैप्टन शकील ने परेशानी के आलम में बूढ़े की लाश की तरफ देखा। फिर उसने कुछ सोचकर बूढ़े की लाश उठाई और उसे सोफे के पीछे डाल दिया। लाश सोफे के पीछे डालते ही उसने सोफे का ग़िलाफ़ इस अंदाज में इस पर फैला दिया था कि जब कोई कोई सोफे के पीछे झांक कर ना देख लेता उस वक्त उसे लाश दिखाई ना दे सकती थी। बूढ़े की लाश पर कैप्टन शकील मुड़ा और तेज तेज चलता हुआ बैरून दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। कौन है? दरवाजे के करीब पहुंचकर कैप्टन शकील ने ऊंची आवाज़ में कहा, दरवाज़ा खोलो, मैं तुमसे एक ज़रूरी काम है। बाहर से एक धारती हुई आवाज़ सुनाई दी। मुझसे काम? लेकिन तुम कौन हो? कैप्टन शकील ने पूछा।
तुम दरवाज़ा खोलो, जल्दी बाहर से सख्त लहजे में कहा गया था। कैप्टन शकील ने कुछ सोचकर लॉक हटाकर दरवाज़ा खोल दिया। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, एक लंबा तड़ंगा और इंतहाई मजबूत जिस्म का मालिक गुंडा टाइप नौजवान उसे धकेलते हुए अंदर दाखिल हो गया था। इसके हाथ में भारी रिवॉल्वर था, उसके पीछे और दो गुंडे टाइप अफराद थे। इन दोनों के हाथों में मशीन पिस्टल था। कहाँ है कहाँ है वो बूढ़ा? लंबे तिरंगे गुंडे ने कैप्टन शकील को तेज नजरों से घूरते हुए कहा। बूढ़ा? कौन कौन बूढ़ा? कैप्टन शकील ने अनजान बनते हुए कहा। वो दुबला पतला सा है, उसने सफ़ेद लिबास और जर्सी पहनी हुई है, गुंडे ने कहा। लेकिन यहाँ तो कोई ऐसा बूढ़ा नहीं आया, मैं यहाँ अकेला रहता हूँ, कैप्टन शकील ने कहा। झूठ मत बोलो, हमने बूढ़े को इसी इमारत में दाखिल होते हुए देखा है। वो हमसे छुपकर ऊपर वाले फ्लोर की तरफ चला गया था। हम उसे काफ़ी देर से तलाश कर रहे हैं। इस फ्लोर पर हमें एक शख्स ने बताया है कि उसने बूढ़े को तुम्हारे फ्लैट के पास पाए पड़े देखा था और तुम इसे उठाकर अंदर ले आए हो, गुंडे ने कहा। नहीं, उस शख्स को गलत फहमी हुई होगी, उसने बूढ़े के किसी और के दरवाजे पर देखा होगा। मैं तो सोया हुआ था, घंटे की आवाज़ सुनकर अब उठा हूँ, कैप्टन शकील ने कहा। बॉस, उसकी बातों पर यकीन न करो, अंदर जाके हमें उसके फ्लैट की तलाशी ले लेनी चाहिए। बूढ़ा अगर अंदर हुआ तो हमें मिल जाएगा, गुंडे के साथी ने कहा। हाँ चलो अंदर और इसके फ्लैट के एक एक हिस्से की तलाशी लो, लंबे तिरंगे गुंडे ने कहा और उसके दोनों साथी तेजी से अंदरूनी हिस्सों की तरफ बढ़े। वो बूढ़ा है कौन जिसे तुम तलाश करते फिर रहे हो? कैप्टन शकील ने उसकी तरफ देखते हुए सादे से लहजे में सवाल करते हुए पूछा। चोर है वो, हमारे क्लब से वो एक कीमती चीज़ चोरी करके भागा था। मैंने उसे भागते हुए देखा तो उसके पीछे लग गई, लेकिन इस इलाके में आते ही वो इस इमारत में घुस गया। लेकिन खैर, मेरा नाम भी जैगर है और जैगर की नज़र से बच निकलना उसके लिए मुमकिन ही नहीं है, गुंडे ने कहा। क्या चोरी किया था उसने तुम्हारे क्लब से? कैप्टन शकील ने पूछा। गोल्डन वॉच, वो मेरी दराज से मेरी गोल्डन वॉच ले गया था, जैगर ने कहा। था कैप्टन शकील एक तवील सांस लेकर रह गया। उसे साफ अंदाजा हो गया था कि जैगर झूठ बोल रहा है। वो जैगर के साथ सिटिंग रूम में खड़ा था, जबकि उसके साथी फ्लैट के दूसरे हिस्से में टांग छांग करते फिर रहे थे। कैप्टन शकील जानबूझकर सोफे के पास खड़ा था, जिसके पीछे उसने बूढ़े को छुपाया हुआ था, ताकि जैगर के सोफे की तरफ ध्यान ना जा सके। जैगर की नज़र कैप्टन शकील पर ही जमी हुई थी, जैसे वो इसके चेहरे को पढ़ने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन कैप्टन शकील भला उस जैसे गुंडे को अपने चेहरे की रीडिंग कैसे करने दे सकता था। वो बड़े लापरवाना अंदाज में खड़ा था। तुम काफ़ी जिगर वाले मालूम होते हो, जैगर ने कहा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं सिर्फ इसलिए मुतमईन हूँ कि तुम जिस बूढ़े को तलाश कर रहे हो वो यहाँ नहीं है और मुझे यकीन है कि बूढ़ा ना मिले तो तुम मुझे कोई नुकसान पहुँचाए बगैर चले जाओगे, कैप्टन शकील ने कहा। ये तुम कैसे कह सकते हो? तुमने हमारे चेहरे देख लिए हैं, बाद में तुम हमारी परेशानी का सबब बन सकते हो, इसलिए खुद को बचाने के लिए मैं तुम्हें गोली भी मार सकता हूँ ताकि तुम्हारी तरफ से हम बेफिक्र हो जाएं। जैगर ने बड़े इत्मीनान से सोफे पर बैठकर रिवॉल्वर का रुख कैप्टन शकील की जानिब करते हुए कहा। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा, कैप्टन शकील ने जानबूझकर हकलाहट ज़दा लहजे में कहा। हम किसी के वादे पर एतबार नहीं करते, जैगर ने कहा। ओ, इसका मतलब है कि मेरे आखिरी वक्त आ पहुंचा है, कैप्टन शकील ने उसी अंदाज में कहा। हाँ, जब तक मेरे साथी तुम्हारे फ्लैट की तलाशी ले रहे हैं इस वक्त तक तुम जितने सांस ले सकते हो ले लो और अपनी मगफिरत के लिए दुआ कर सकते हो तो कर लो, जैगर ने सफाक लहजे में कहा। तो कैप्टन शकील परेशानी के आलम में जो इधर उधर देखने लगा, जैसे वो अपने बचाव के लिए कोई रास्ता तलाश कर रहा हो। वो इन गुंडों से आसानी से निपट सकता था, लेकिन वो इन गुंडों से इस बूढ़े के बारे में मालूमात हासिल करना चाहता था जिसने अपना नाम याजूज बताया था और इसे एक लिफाफा देकर हलाक हो गया था। कैप्टन शकील बातों बातों में जैगर से जानने की कोशिश कर रहा था कि बूढ़ा असल में कौन था और वो इसके पीछे क्यों लगे हुए थे। ठीक है, अगर मेरा आखिरी वक्त आ ही गया है तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, लेकिन मरने से पहले क्या तुम मेरा तजस्सुस दूर नहीं करोगे? कैप्टन शकील ने कहा। कैसा तजस्सुस? जैगर ने कहा। यही कि वो बूढ़ा आखिर कौन है जिसके तुम इसे असलहा की तलाश करते फिर रहे हो।
तुम्हारे चेहरे से अंदाजा हो रहा है कि तुम उसे जिंदा नहीं छोड़ोगे और एक कीमती घड़ी के लिए तुम उसे कत्ल कर दोगे। ये बात मुझे कुछ हजम नहीं हो रही, कैप्टन शकील ने कहा। गोली खाकर तुम्हारा हाजमा खुद ही ठीक हो जाएगा। इससे मेरी कीमती घड़ी चोरी की है, इसलिए इसको सजा सिर्फ मौत ही है और कुछ नहीं, जैगर ने कहा। नाम क्या है इस बूढ़े का? कैप्टन शकील ने पूछा। क्यों, तुम क्यों पूछ रहे हो? जैगर ने इसे तेज नजर से घूरते हुए कहा। तजस्सुस में है, तजस्सुस दूर करने के लिए, कैप्टन शकील ने सादे से लहजे में कहा। मुझे उसका नाम नहीं मालूम, जैगर ने मुंह बनाकर कहा। ये क्या बात हुई? अब तुम कह रहे हो कि इस बूढ़े ने तुम्हारे ऑफिस में तुम्हारी कीमती घड़ी चोरी की है और अब कह रहे हो कि तुम उसका नाम ही नहीं जानते। कि तुम्हारे ऑफिस में हर शख्स को ऐसे जाने की इजाजत होती है, वो जो चाहे चोरी कर ले, कैप्टन शकील ने कहा। बको मत, मेरे ऑफिस में मेरी मर्जी के बगैर एक मक्खी भी दाखिल नहीं हो सकती, जैगर ने इस बार गुस्सैले लहजे में कहा। हैरत है, अगर तुम्हारे ऑफिस में तुम्हारी इजाजत के बगैर एक मक्खी भी नहीं जा सकती तो फिर वो बूढ़ा कैसे चला गया तुम्हारे ऑफिस में? कैप्टन शकील ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। हूँ हूँ, तुम दिमाग बहुत चाटते हो, क्या तुम्हें इस तरह मुझसे बोलते रहने की आदत है? जैगर ने झुंझलाए हुए लहजे में कहा। नहीं, मैं इतना नहीं बोलता, लेकिन अगर मेरा दोस्त यहाँ होता तो वो बोल बोल कर तुम्हारा नाकता बंद कर देता और वो बोल बोल कर तुम्हें इस कदर जिच कर देता कि तुम अपने हाथों अपने सर में गोली मार लेते। कैप्टन शकील ने मुस्कुराते हुए कहा। इसे जैगर की बात सुनकर अचानक इमरान का ख्याल आया था। कौन उस्ताद? जैगर ने चौंकते हुए कहा। रास्कल किंग, कैप्टन शकील ने इस तरह से मुस्कुराते हुए कहा। रास्कल किंग? कौन रास्कल किंग? मुझसे बड़ा इस शहर में रास्कल किंग कौन हो सकता है? जैगर ने गुस्से लहजे में कहा। ये तुम्हारी भूल है कि तुम इस शहर के सबसे बड़े रास्कल किंग हो। मैं जिस रास्कल किंग की बात कर रहा हूँ उसका एक चेला भी है जो नाम का ही नहीं, हकीकत में प्रिंस रास्कल, और तुमने इसका नाम सिर्फ सुना ही होगा, कैप्टन शकील ने कहा। तो जैगर उसकी तरफ गौर से देखने लगा। हूँ, लगता है मौत सामने देखकर तुम्हारी खोपड़ी खिसक गई है जो इस तरह उल्टी सीधी बातें कर रहे हो। मैं किसी रॉस्कल किंग प्रिंस को नहीं जानता हूँ। और सुनो, अब खामोश होकर खड़े हो जाओ, मुझे तुम्हारी बातों से चिढ़ होने लगी है। कि मेरे दिमाग में छिपकली सवार हो गई तो मैं रिवॉल्वर का सारा मैगजीन तुम पर खाली कर दूंगा, जैगर ने तेज तेज लहजे में बोलते हुए कहा। उसके चेहरे पर शदीद नागवारियत और गुस्से के तासुर झलक रहे थे। अगर तुम्हें मेरा बोलना अच्छा नहीं लग रहा तो मैं अपने होंठों पर उंगली रख लेता हूँ, कैप्टन शकील ने मज़ाहिया लहजे में कहा और उसने सचमुच अपने होंठों पर उंगली रख ली। कि तुम पागल हो, जैगर ने उसे घूरते हुए कहा। लेकिन कैप्टन शकील ने उसकी बात का कोई जवाब न दिया। वो खामोश खड़ा उसे देख रहा था। बोल क्यों नहीं रहे, जवाब दो, जैगर ने उसे खामोश देखकर गुस्से से कहा। हूँ हूँ, तुम भी अजीब हो, कभी कहते हो कि मैं बोलता हूँ तो तुम उससे रिवॉल्वर का सारा मैगजीन मुझ पर खाली कर दोगे, और अब मैं चुप हुआ हूँ तो, तो मेरी खामोशी भी बुरी लग रही है, कैप्टन शकील ने कहा। You shut up nonsense, सिर्फ इतना बोलो जितना तुमसे पूछा जाए, इससे ज्यादा नहीं, समझे तुम? जैगर ने गुस्से से धाड़ते हुए कहा। इससे पहले कि कैप्टन शकील कुछ कहता, उसी लम्हे फ्लैट की तलाशी लेने वाले दोनों मशीन गन ब्रदर वहां आ गए थे। नो सर बॉस, हमने हर जगह देख ली है, बूढ़ा वाकई यहाँ नहीं है, एक आदमी जैगर से मुखातिब होकर कहा। हूँ, लिफ्ट ऑपरेटर ने तो कहा था कि उसने बूढ़े को इसी फ्लोर पर छोड़ा था और साइड वाले फ्लैट के मालिक ने भी कहा था कि उसने बूढ़े को इसके फ्लैट के सामने आकर देखा था। अगर वो बूढ़ा यहाँ नहीं है तो कहाँ है? जैगर ने गुस्सैले लहजे में कहा। हो सकता है कि इस फ्लोर पर वो बूढ़ा आया हो, लेकिन वो मेरे फ्लैट पर दरवाजे पर गिरा और फिर उठकर आगे बढ़ गया हो, कैप्टन शकील ने कहा। You shut up nonsense, बूढ़ा यही है इसी फ्लैट में। ये आदमी जो नजर आ रहा है वैसा नहीं है, मुझे इस पर शक हो रहा है। मेरी छोटी हिस कह रही है कि बूढ़ा इसी फ्लैट में है और इसने हमारे आने से पहले बूढ़े को कहीं छुपा दिया है। बोलो, मैं सच कह रहा हूँ ना? जैगर ने कैप्टन शकील की तरफ देखते हुए इसे तेज नजर से घूरते हुए कहा। नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो, कैप्टन शकील ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा और इसकी बात सुनकर जैगर यकलख्त गुस्से से उछल पड़ कर खड़ा हो गया। उसके साथी भी चौंक कर उसकी तरफ देखने लगे। क्या क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? तुम जैगर द ग्रेट को झूठा कह रहे हो?
जैगर जो झूठ के नाम से भी नफरत करता है, तुम्हारी ये जुर्रत, जैगर ने गरजते हुए कहा और साथ ही उसे रिवॉल्वर का रुख कैप्टन शकील की तरफ कर दिया। उसके साथियों ने भी कंधों से मशीन गन उतार कर उसका रुख कैप्टन शकील की जानिब कर दिया। मैंने तुम्हें नहीं, तुम्हारी बात को झूठा कहा है। तुमने कहा कि मैंने बूढ़े को कहीं छुपा दिया है। अगर ऐसा तो तुम्हारे साथियों ने मेरे सारे फ्लैट की तलाशी ले ली। अगर बूढ़े को मैंने कहीं छुपाया होता तो तुम्हारे साथी से तलाश ना कर लेते, कैप्टन शकील ने मुंह बनाते हुए कहा। मेरे साथियों ने तुम्हारे सारे फ्लैट की तलाशी ले ली है, लेकिन एक ऐसी जगह है जिसकी भी तलाशी बाकी है, जैगर ने इस तरह कराते हुए कहा। कौन सी जगह? कैप्टन शकील ने चौंक कर कहा। ये सिटिंग रूम जहां हम मौजूद हैं, जैगर ने कहा। और कैप्टन शकील एक तवील सांस लेकर रह गया। जैगर जरूरत से ज्यादा चालाक मालूम हो रहा था। तो क्या तुम्हारे ख्याल में मैंने बूढ़े को खिड़कियों के पर्दों के पीछे या किसी दीवार में छुपा रखा है? कैप्टन शकील ने मुंह बनाकर कहा। हो सकता है, और ये भी मुमकिन है कि बूढ़ा यहाँ मौजूद किसी सोफे के पीछे हो, जैगर ने कहा। तो कैप्टन शकील को अपने सांस अटकता हुआ महसूस हुआ। ऐसी बात है तो ले लो यहाँ की भी तलाशी, मुझे क्या फर्क पड़ता है, कैप्टन शकील ने खोखले से लहजे में कहा। उसका अपना ये खोखला अंदाज जैगर और उसके साथियों पर जाहिर न होने दिया था। जैगर ने तेज नजर से सिटिंग रूम का जायजा लिया और फिर वो सिटिंग रूम के सोफे की तरफ बढ़ने लगा और फिर अचानक वो पलटा और गौर से उसे सोफे की तरफ देखना शुरू किया जिस पर वो बैठा हुआ था। मेरी छठी हिस कह रही है कि बूढ़ा इसी सोफे के पीछे मौजूद है, हटाओ इसे, जैगर ने पहले बड़बड़ा कर और फिर उसने तेज लहजे में अपने साथियों से कहा। तो उसके साथी तेजी से उस सोफे की तरफ लपके। उससे पहले कि कैप्टन शकील उन्हें रोकता, उन दोनों ने एक साथ ही सोफे को पूरी कुव्वत से साइड पर उल्टा दिया था। सोफा उल्टते ही उसके पीछे बूढ़े की लाश जाहिर हो गई थी और कैप्टन शकील एक तवील सांस लेकर रह गया था। बूढ़े की लाश देखकर जैगर की आंखों में चमक आ गई थी। देखा, मैंने कहा था ना, मेरी छठी हिस कह रही थी कि मुझे धोखा नहीं दे सकती, याजूज यही है, जैगर ने कैप्टन शकील की तरफ देखते हुए तंज़िया लहजे में कहा। अगर ये जाजूज है तो फिर इसका भी माजूज कहाँ है, कैप्टन शकील ने कहा। तो जैगर बुरी तरह सोच पड़ा। ओ ओ इसका मतलब है कि इसने तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बता दिया है, जैगर ने कहा। हाँ बता दिया, इस पर कैप्टन शकील ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। ओ वो एक राज उसके पास था कि इस राज के बारे में भी उसने तुम्हें बता दिया है, जैगर ने गुस्से और परेशानी से होंठ चबाते हुए कहा। कौन सा राज? कैप्टन शकील ने अनजान बनकर कहा। हाफ फेस का राज, जैगर ने कहा और फिर उसने फौरन मुंह बंद कर लिया जैसे उसके मुंह से हाफ फेस बेख्याली में निकल गया था। हाफ फेस यानी आधा चेहरा, मैं समझा नहीं कुछ, आधे चेहरे का भला क्या राज हो सकता है, कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। हूँ हूँ बताओ, उसने तुम्हें हाफ फेस के बारे में क्या बताया है और हाफ फेस का नेगेटिव कहाँ है, जैगर ने इस बार गुस्सैले लहजे में कहा। उसने मुझे किसी हाफ फेस के बारे में कुछ नहीं बताया और न ही मैं किसी नेगेटिव के बारे में जानता हूँ, कैप्टन शकील ने बेफिक्र अंदाज में कहा। मैं तुम इस आखिरी बार पूछ रहा हूँ मिस्टर याजूज ने तुम्हें अगर कोई नेगेटिव दिया है तो मेरे हवाले कर दो, वरना, जैगर ने उसे लहजे में कहा। वरना वरना क्या? कैप्टन शकील ने उसी अंदाज में कहा। वरना का जवाब तुम्हारी मौत है, सीधी तरह ये नेगेटिव हमारे हवाले कर दो वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा, जैगर ने रिवॉल्वर का ट्रिगर अपनी उंगली जमाते हुए कहा। चेक करो इसमें गोलियां हैं या इसे सिर्फ दूसरों को डराने के लिए खाली रिवॉल्वर लिए घूमते फिरते हो, कैप्टन शकील ने तंज़िया लहजे में कहा। ठीक है, मैं तुम्हारे सर का निशाना लेकर ट्रिगर दबा देता हूँ, गोली चले और तुम्हारी खोपड़ी नारियल की तरह टुकड़े टुकड़े हो जाएगी, तब तुम्हें खुद अंदाजा हो जाएगा कि रिवॉल्वर खाली है या भरा हुआ है, जैगर ने कहा और उसके साथ ही उसे ट्रिगर दबा दिया। दूसरे लम्हे सिटिंग रूम यकलख्त एक जोरदार धमाके से गूंज उठा। इमरान दानिश मंजिल के ऑपरेशन रूम में दाखिल हुआ तो ब्लैक जीरो उसके एहतराम में बेइख्तियार उठ खड़ा हुआ। कैसे हैं आप? सलाम दुआ के बाद ब्लैक जीरो ने पूछा। अल्लाह का शुक्र है, तुम कैसे हो? इमरान ने अपने मखसूस कुर्सी पर बैठते हुए कहा।
मुझ पर भी अल्लाह का करम है, ब्लैक जीरो ने कहा। अच्छा बताओ, क्या इमरजेंसी थी जिसके लिए तुमने मुझे कॉल करके फौरी यहाँ आने के लिए कहा था? इमरान ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। उसके चेहरे पर संजीदगी थी। वो अपने फ्लैट में था कि ब्लैक जीरो ने उसे कॉल करके फौरी दानिश मंजिल आने के लिए कहा था। उसने कहा था कि इमरजेंसी है, इसलिए वो जल्द अज जल्द यहाँ पहुंचा। ब्लैक जीरो के लहजे से बेहद परेशानी और खौफ का अंसर टपक रहा था। इससे इमरान भी संजीदा हो गया था और वो फ्लैट से निकल कर फ़ौरन दानिश मंजिल पहुँच गया और उसके चेहरे पर हनूज़ संजीदगी तारी थी। बहुत बुरी इतला मिली है इमरान साहिब, ऐसी इतला जिसे सुनकर मेरी तरह आपके भी होश उड़ जाएंगे, ब्लैक जीरो ने संजीदगी से कहा। और ये इतला तुम्हें किसी फॉरेन एजेंट ने दी है जिसका ताल्लुक अकरीमिया से है और अकरीमिया से एक ही फॉरेन एजेंट इतला दे सकता है जिसका कोड नाम माइकल है, इमरान ने कहा। तो ब्लैक जीरो बेइख्तियार चौंक पड़ा। आपको कैसे पता चला कि इतला अकरीमिया से आई है और इतला देने वाला माइकल है? आपने उसको भी कॉल की थी? ब्लैक जीरो ने हैरत भरे लहजे में कहा। नहीं, अगर मेरी उससे बात हुई होती तो फिर मुझे यहाँ आने की क्या ज़रूरत थी, इमरान ने कहा। तो फिर आपको कैसे पता चला कि फिर शायद आपने अंदाजे से काम लिया है? ब्लैक जीरो ने उसी अंदाज में कहा। नहीं, ज़रूरी नहीं है कि हर बात का अंदाज़ा लगाया जाए और अंदाज़ा दुरुस्त भी साबित हो जाए, इमरान ने कहा। तो फिर बताएं कि आपके ज़हन में क्रीमी और माइकल के नाम क्यों आए हैं? ब्लैक जीरो ने कहा। तुम्हारे सामने भी हैंड मेगा पावर ट्रांसमीटर रखा हुआ है जो ऑन है और इसका सुर्ख रंग का बल्ब स्पार्क कर रहा है और जो इस बात का सबूत है कि तुमने इस ट्रांसमीटर पर कॉल रिसीव की थी और B hundred mega watt transmitter वाहिद ट्रांसमीटर जिसकी फ्रीक्वेंसी क्रीमी एजेंट माइकल के पास मौजूद है, वो किसी और ट्रांसमीटर पर कॉल ही नहीं करता, इमरान ने कहा। तो सामने पड़े मेज़ पर पड़े ट्रांसमीटर को देखकर ब्लैक जीरो एक तवील सांस लेकर रह गया। आप ठीक कह रहे हैं, माइकल की कॉल आई थी, ब्लैक जीरो ने कहा। किस लिए कॉल की थी उसने? इमरान ने पूछा। अकरीमा इसराइल के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ एक भयानक और इंतहाई खौफनाक साजिश कर रहा है जिससे पाकिस्तान के साथ साथ काफिरिस्तान को भी शदीद खतरा लाहिक हो सकते हैं। इसके कहने के मुताबिक अकरीमिया और इसराइल ने मिलकर पाकिस्तान और काफिरिस्तान के मौजूद तमाम मुसलमानों को एक साथ हलाक करने का इंतहाई हैरत अंगेज़ और अनोखा तरीका दरियाफ्त कर लिया। इस तरीके पर अमल करते हुए वो न सिर्फ पाकिस्तान का सफ़ा हस्ती से मिटा देंगे बल्कि काफिरिस्तान में मौजूद तमाम अक़लियती मुसलमान भी हलाक हो जाएंगे और इसके बाद दुनिया के दूसरे ममालिक के तमाम मुसलमानों के खिलाफ भी यही हरबा इस्तेमाल किया जाएगा और पूरी दुनिया को मुसलमानों को हलाक कर दिया जाएगा और एक वक्त ऐसा आएगा जब पूरी दुनिया में कोई मुस्लिम मौजूद ही ना होगा, ब्लैक जीरो ने कहा। तो इमरान चौंक कर उसकी शक्ल देखने लगा। क्या मतलब? पूरी दुनिया में एक एक मुसलमान को हलाक कैसे किया जा सकता है? दुनिया के हर खित्ते में, दुनिया के हर एक कोने में मुसलमान मौजूद है, फिर अकरीमिया और इसराइल दुनिया के एक एक मुसलमान को हलाक करने का दावा कैसे कर सकते हैं? इमरान ने हैरान होकर कहा। इसके बारे में माइकल ने कुछ नहीं बताया। उसे सिर्फ इस बात का पता चला कि इसराइल और क्रीमिया के गठजोड़ से दुनिया के तमाम मुसलमानों को हलाक करने का बड़ा और इंतहाई फुल प्रूफ मनसूबा बनाया जा रहा है और सबसे पहले पाकिस्तानी और काफिरिस्तानी मुसलमानों को एक साथ निशाना बनाने की तैयारी की जा रही है, ब्लैक जीरो ने कहा। पाकिस्तानी और काफिरिस्तानी मुसलमानों को एक साथ हलाक करने की तैयारी की जा रही है, मैं कुछ समझा नहीं, इमरान ने वाकई हैरान होते हुए कहा। आप शायद समझ नहीं रहे हैं, माइकल ने कहा कि क्रीमिया और इसराइल ने मिलकर एक ऐसा मनसूबा बनाया है जिस पर अमल करके वो पाकिस्तान और काफिरिस्तान में मौजूद तमाम मुसलमानों को एक साथ हलाक कर देंगे और इसके लिए वो न जाने क्या तरीका इख्तियार करेंगे, लेकिन ये तय है कि इनकी प्लानिंग मुकम्मल है और वो जल्द अज जल्द ऐसा धमाका करने वाले हैं जिससे पाकिस्तान काफिरिस्तान के तमाम मुसलमान हलाक हो जाएंगे। पाकिस्तान काफिरिस्तान में सिर्फ गैर मुस्लिम ही जिंदा रहेंगे। इस पूरी तरह पूरी दुनिया से मुसलमानों का मुकम्मल तौर पर सफाया कर दिया जाएगा, ब्लैक जीरो ने कहा।
हैरत अंगेज़, ये कैसे मुमकिन है कि पूरी दुनिया से तमाम मुसलमानों का सफाया कर दिया जाएगा? ये दुरुस्त है कि क्रीमा ने अपने वसी नेटवर्क और ज़राए से पक्ष और पूरी दुनिया के इंसानों के बारे में मालूमात हासिल कर रखी है, लेकिन अभी भी करोड़ों इंसान ऐसे हैं जिनके बारे में अक्रीमिया के पास कोई मालूमात नहीं है और इनमें मुस्लिम अक्सरियत भी है। ऐसी सूरत में अक्रीमिया और इसराइल के दावा मुज़हिका खेज़ है कि मालूम होता है कि इन्होंने पूरी दुनिया के मुसलमानों को हलाक करने का इंतज़ाम कर रखा है, इमरान ने कहा। मैंने अभी माइकल से भी सवाल किया था तो उसने जवाब दिया है कि इसे एक छोटी सी टिप मिली थी जिसके तहत क्रीमन और इसराइल साइंसदानों ने मिलकर एक ऐसा मशीनी सिस्टम तैयार किया जिससे उन्हें दुनिया के तमाम मुसलमानों के बारे में लाइव कवरेज मिल जाएगी और ये मिशन खुद ही इस बात की तस्दीक कर देगा कि वो इंसान किसी मज़हब या किसी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता है। इस मशीन में ही पता चल जाएगा कि दुनिया में कहाँ कहाँ और किस किस कोने में मुसलमान मौजूद हैं और फिर वो इस मशीन के एक मखसूस सिस्टम से इन मुसलमानों का खात्मा करते चले जाएंगे। माइकल ने इस मशीन का नाम मुस्लिम किलिंग मशीन रखा है। ब्लैक ज़ीरो ने कहा तो इमरान से हैरत से उसकी शक्ल देखता रह गया। हूँ हूँ मुझे तो ऐसा लगता है कि मुसलमानों में इंतशार फैलाने के लिए बेपरकी उड़ाई जा रही है। मेरा दिल इस बात को मानने के लिए तैयार हो ही नहीं रहा है कि कोई ऐसी मशीन ईजाद हो सके जो पूरी दुनिया के मुसलमानों के अंदर झाँक कर इस बात का पता लगा सके कि मुस्लिम है या उसका किसी मज़हब से ताल्लुक़ है। माइकल को ये मालूमात कहाँ से मिली हैं, किन ज़रा से उसे पता चला है? इमरान ने मुंह बनाकर कहा। माइकल इन दिनों क्रीमिया के एक स्पेशल डिपार्टमेंट में काम कर रहा है जो क्रीमियन आर्मी के अंडर काम करता है और ये आर्मी का एक खुफिया डिपार्टमेंट है जिसे रोज़ाना की बुनियाद पर आर्मी और क्रीमिया के खुफिया फोर्सेज के पैगामात की तरसील और तकसीम होती है। मतलब ये कि आर्मी के पैगामात खुफिया इदारों तक पहुँचाए जाते हैं, खुफिया इदारों के पैगामात आर्मी के मखसूस सेक्शन में भेजे जाते हैं। माइकल ने अपने ज़राए से इस डिपार्टमेंट में जिस सीक्रेट वॉइस का काम किया है इसको कोड नेम एस वी डी कहते हैं। मैं अपनी जगह बना ली थी और इस डिपार्टमेंट के एक शोबे में पहुंच गया था जहां से इस डिपार्टमेंट में आने और जाने वाले तमाम पैगामात की चेकिंग पर मामूर है। एस वी डी में आने वाले तमाम पैगामात तहरीरी होते हैं और जो सील्ड लिफाफों में होते हैं और एस वी डी इनकी तरसील करती है। एस वी डी में काम करने वाले अफराद का ताल्लुक ज़्यादातर सीक्रेट एजेंसी से है जो अपने मखसूस तरीक़ों से पैगामात से मुतल्लिका हुकाम को तरसील करते हैं और वहाँ जितने भी सील्ड पैकेट या लिफाफे आते हैं उनकी मशीन चेकिंग करके माइकल काम करता है। माइकल ने चूँकि वहाँ अपनी खास जगह बना ली है इसलिए वो अपने तौर पर इन पैकेट्स और लिफाफों की मशीनी चेकिंग भी करता है और जब भी इसे किसी पैकेट या लिफाफे पर शुबा होता है तो वो अपनी मखसूस टेक्निक से इस पैकेट और लिफाफे को खोल कर भी देख लेता है और फिर वो इस पैकेट को लिफाफे को चेक करके बिल्कुल उसी अंदाज में पैक कर देता है कि किसी को इस बात का शुबा भी ना हो सकता है कि पैकेट और लिफाफे को खोलकर दोबारा बंद किया गया। इस तरह माइकल को इससे एक लिफाफा मिला था जिस पर एच एफ लिखा हुआ था और इस लिफाफे पर एक आधा सा बना चेहरा था। ये आधा चेहरा किसी औरत का मालूम हो रहा था। एच एफ और आधे चेहरे के सिवा इस लिफाफे में कुछ नहीं लिखा हुआ था। लिफाफे पर एक्रीमिया के साबिक चीफ मार्शल जोन्स एरिक का एड्रेस था जिस तक ये लिफाफा पहुंचाया जाना था। माइकल को इस बात पर हैरत होती है कि वो तो एस वी डी हाजिर सर्विस अफराद के लिए बनाया गया था। इसमें आज तक किसी भी साबिक या रिटायर्ड ऑफिसर के लिए कोई पैगाम नहीं आया था और न ही इसकी इजाज़त थी कि एस वी डी में कोई साबिक जनरल या कर्नल अपने पैगामात की तरसील कर सके, जबकि लिफाफा एक साबिक चीफ मार्शल के लिए था जिसे रिटायर्ड हुए भी कई साल हो चुके थे। और और फिर दूसरा ये है कि एस वी डी में आने वाले पैगामात के पैकेट्स और लिफाफे पर खुफिया एजेंसी और मिलिट्री डिपार्टमेंट्स के बाकायदा नामों पते लिखे होते हैं, चाहे वो हाजिर सर्विस जनरल और कर्नल की तरफ से ही पैगाम भेजा हुआ गया क्यों ना हो, जबकि इस लिफाफे पर भेजने वाली एजेंसी या फर्द का नाम पता दर्ज नहीं था। इसकी वजह सिर्फ एच एफ और औरत का आधा चेहरा बना हुआ था। इसलिए माइकल को तजस्सुस हुआ कि उसने अपने लिफाफा खोल लिया। लिफाफे में तयशुदा चंद प्रिंटेड कागजात थे। माइकल ने इन कागजात की रीडिंग की थी और उसे इन कागजात से ही ये सारी मालूमात मिली थी। ब्लैक ज़ीरो ने तफसील बताते हुए कहा।
क्या था उन कागजात में? इमरान पूछा। कागजात पर इसी तरह से हाफ फेस का मोनोग्राम बना हुआ था जो किसी औरत का आधा चेहरा था और नीचे एच एफ लिखा हुआ था। खत में क्रीमियन रिटायर्ड चीफ मार्शल को वही सब कुछ बताया गया था जो मैंने आपको बताया और ये भी लिखा गया था कि मशीन मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुकी है, जिसे वर्ल्ड सर्चिंग पर लगा दिया गया है। अगले एक माह तक इस मशीन में पाकिस्तान काफिर में मौजूद तमाम मुसलमानों के रिकॉर्ड जमा हो जाएंगे और इन सबको हलाक करने के लिए मार्क कर लिया जाएगा और फिर जब चीफ मार्शल जोन्स एरिक हुक्म देगा तो मशीन का एक बटन प्रेस करके पाकिस्तान और काफिर में मौजूद तमाम मुसलमानों को एक साथ हलाक कर दिया जाएगा। ब्लैक जीरो ने कहा। माइकल ने कागजात के प्रिंट नहीं बनाए? इमरान ने होंठ चबाते हुए कहा, नहीं, उसने कहा था कि इन कागजात के प्रिंट बनाने की कोशिश की गई थी, लेकिन चूंकि पेपर कोटेड थे इसलिए इन पेपर्स को ना तो तस्वीर बनाई जा सकती थी और ना ही उन्हें स्कैन किया जा सकता था, इसलिए वो ये काम नहीं कर सका था। अलबत्ता उसने कागजात पर लिखे हुए तमाम वर्ड्स को अपने सेलफोन के मैसेज बॉक्स में बाहर बाहर तहरीर कर लिया था। ब्लैक जीरो ने कहा। गुड शो, क्या वो तहरीर उसने तुम्हें सेंड की है? इमरान ने कहा। नहीं, अभी इस वक्त तक तो मौका नहीं मिल सका था। उसने कहा कि वो जल्द ही सारी तहरीर मुझे सेंड कर देगा। ब्लैक जीरो ने कहा। क्या मेरी माइकल से बात हो सकती है? इमरान ने चंद लम्हे तौक़ुफ़ के बाद कहा। मुश्किल है, उसने डिपार्टमेंट में मुझसे बात करने के लिए वक्ती रुखसत ली थी, अब तक वो दोबारा डिपार्टमेंट में पहुंच गया होगा। ब्लैक जीरो ने कहा। काफ़ी बातें वाज़ेह हो गई हैं, लेकिन इन सब बातों में बहुत सी बातें भी वजाहत तलब हैं। जब तक मैं माइकल की तहरीर नहीं देख लेता और ख़त का मतन नहीं पढ़ लेता उस वक्त तक ये फैसला करना मुश्किल होगा कि क्या सच है और क्या झूठ। इमरान ने कहा। मेरा भी यही नज़रिया है, क्योंकि माइकल ने मुझसे बात की थी, इसके पास ज़्यादा वक्त नहीं था। ब्लैक जीरो ने कहा। अगर हम दूसरे रुख से सोचेंगे, वाकई क्रीमियन और इसराइल साइंसदानों ने ऐसी मशीन ईजाद कर ली है जिससे वो पूरी दुनिया के मुसलमानों के बारे में न सिर्फ मालूमात हासिल कर सकते हैं बल्कि उन्हें मार करके एक ही वक्त में हलाक भी कर सकते हैं। फिर वाकई क्रीमियन और इसराइल की पक्षी और काफिस्तानी मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी और घिनौनी साजिश होगी। यहूदी तो पहले ही इस बात के ख्वाहां है कि पूरी दुनिया से मुसलमानों का नामो निशान तक मिटा दिया जाएगा, इसलिए उनसे कोई बईद नहीं कि वो अपनी साजिश को अमली जामा पहनाने के लिए क्या क्या कर गुजरेंगे। इसलिए हमें इस इतला को लाइट नहीं लेना चाहिए, हमें उसके लिए कुछ ना कुछ करना होगा ताकि असल हक़ाइक़ हमारे सामने आ सकें और इस बात का इल्म हो सके कि मुसलमानों की हलाकत के लिए किस हद तक जा रहे हैं। इमरान ने कहा। माइकल ने जो कुछ बताया है वही इसकी तहरीर में भी होगा। इसके कहने के मुताबिक ख़त हाफ फेस के बारे में ही लिखा गया था, जिसके ख़त में कहीं जिक्र नहीं किया गया, लेकिन ये ख़त जिसके लिए लिखा गया था उसका हमें नाम पता मालूम हो गया है, जो क्रीमियन आर्मी का साबिक चीफ मार्शल जोन्स एरिक है। अगर किसी तरह से इसे काबू कर लिया जाए तो उसे हाफ फेस के असल हकीकत मालूम की जा सकती है। ब्लैक जीरो ने कहा। इसके बारे में माइकल क्या कहता है? जब इसे मालूम था कि ख़त जोन्स एरिक के लिए आया है तो उसने इसके बारे में मालूमात क्यों हासिल नहीं की? इमरान ने कहा है इसे वाकई ऐसा करना चाहिए था, लेकिन उसका पैगाम सुनकर मैं परेशान हो गया था, इसे मैं भी इसे बात पूछने भूल गया था। ब्लैक जीरो ने कदर शर्मिंदगी से कहा। ऐसी इतला सुनने के लिए एक्सिटो को हर वक्त और हर लम्हे तैयार रहना चाहिए। अगर ऐसी इतला सुनकर एक्सिटो ही परेशानी और उलझन का शिकार हो जाए तो फिर इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज़ है। इमरान ने मुंह बनाकर कहा। सॉरी इमरान साहब, अब माइकल की कॉल आएगी तो मैं इसे जोन्स एरिक के बारे में मालूमात हासिल करने का टास्क दे दूंगा। ब्लैक जीरो ने उसी अंदाज में कहा। रहने दो, तो मेरे दूसरे फॉरेन एजेंट से बात करो। क्या नाम है उसका? हाँ याद आया, प्रॉन्ट, जो भी मेरे हमारे एक्रीमिया में कहीं काम कर रहा है। वो क्रीमिया की एक स्पेशल एजेंसी में काम करता है जिसके जोन्स एरिक जैसे चीफ मार्शल तक रसाई मुमकिन हो सकती है। हो सकता है कि वो जोन्स एरिक के बारे में हतमी और मुफस्सिल मालूमात हासिल कर ले और इसके अलावा मुझे वर्ल्ड क्रॉस ऑर्गेनाइजेशन से भी बात करनी होगी। औरत के हाफ फेस वाला मोनोग्राम मुझे भी परेशानी में मुब्तला कर रहा है। हो सकता है कि किसी इसराइली या क्रीमी खुफिया एजेंसी का नाम हो। अगर ऐसा है तो इसके बारे में वर्ल्ड क्रॉस ऑर्गेनाइजेशन ही कुछ बता सकेगी। इमरान ने कहा तो ब्लैक जीरो ने इस बात में सर हिला दिया। मैं दूसरे ट्रांसमीटर लाऊं या हम इसी ट्रांसमीटर से बात करेंगे? ब्लैक जीरो ने कहा। यही दे दो, मुझे इंटरनेशनल कॉल करनी है। इस ट्रांसमीटर की रेंज और वॉइस क्वालिटी दूसरे ट्रांसमीटर से खासी बेहतर है। इमरान ने कहा तो ब्लैक जीरो ने इस बात में सर हिलाकर ट्रांसमीटर उठाकर इमरान की तरफ बढ़ा दिया। इमरान चंद लम्हे सोचता रहा, फिर उसने जहन पर जोर देकर ट्रांसमीटर पर एक्रीमिया और मौजूद दूसरे फॉरेन एजेंट प्रॉन्ट की फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करना शुरू कर दी। Hello hello prince of Dham calling, hello hello over. Imran ने मुसलसल कॉल देते हुए कहा। Yes to to attending you over. राब्ता मिलते ही दूसरी तरफ से एक तेज आवाज़ सुनाई दी। अपना नाम बताओ ओवर। इमरान ने कड़क लहजे में कहा। ग्राहा ब्रांड ओवर। दूसरी तरफ से कहा गया। ओके, मैं अली इमरान बोल रहा हूँ ओवर। इमरान ने संजीदगी से कहा। प्रिंस ऑफ ढम का नाम सुनकर मैं समझ गया था कि आप ही हो सकते हैं ओवर। ग्राहा प्राण की मुस्कुराती आवाज़ सुनाई दी। प्राण, तुम एक्रीमिया के स्पेशल डबल एजेंसी में काम करते हो और मेरी इतला के मुताबिक तुमने डबल एजेंसी में अच्छा खासा रसूख हासिल कर लिया है ओवर। इमरान ने उसके मुस्कुराने पर तवज्जो देते ना देते हुए इंतहाई संजीदगी में कहा। यस, मैं अब डबल एजेंसी का नंबर टू हूँ ओवर। प्राण ने कहा। गुड शो में फिर तुम्हारे पास एक ऐसे इख्तियारात होंगे कि तुम हाजिर सर्विस और रिटायर्ड ऑफिसर के बारे में मालूमात हासिल कर सको ओवर। इमरान ने कहा। यस प्रिंस, मेरे इख्तियारात वसी हैं। डबल एजेंसी के चीफ एड ग्रे के बाद सब कुछ मेरे ही इख्तियार में है और हमारी एजेंसी एक्रीमिया की सबसे बड़ी और फ़आल एजेंसी है, जिसे ये इख्तियारात भी हासिल हैं कि बगैर किसी वारंट के किसी के किसी भी मुल्क में बड़े ऑफिसर पर हाथ डाल सकते हैं और इनसे पूछ गिछ कर सकते हैं। यहाँ तक कि ज़रूरत पड़ने पर हम उन्हें उठाकर अपने हेडक्वार्टर भी ला सकते हैं ओवर। प्रॉन ने जवाब देते हुए कहा। गुरशे, तुम्हें एक साबिक चीफ मार्शल के बारे में मालूमात हासिल करनी और ये पता लगाना है कि इन दिनों वो किन सरगर्मी में मुलव्विस है और इनके किन सरकारी और गैर सरकारी अफराद के साथ रवाबित हैं ओवर। इमरान ने कहा। ओके, अब आप सिर्फ मुझे उसका नाम बता दें, बाकी मैं देख लूँगा ओवर। प्राण ने कहा। जोन्स एरिक ओवर। इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई। क्या आपने साबिक चीफ मार्शल जोन्स एरिक का नाम बताया है ओवर? प्राण ने कहा। इस बार उसके लहजे में कदरे हैरत का अंसर था। हाँ, क्यों तुम उसका नाम सुनकर हैरान हो रहे हो ओवर? इमरान ने कहा। इसलिए कि साबिक चीफ मार्शल जोन्स एरिक को हलाक हुए तीन माह हो चुके हैं और आप मुझे इसके बारे में मालूमात हासिल करने का कह रहे हैं ओवर। प्राण ने कहा तो इमरान बेइख्तियार चौंक पड़ा। क्या ये कंफर्म है कि जोन्स एरिक हलाक हो चुका है ओवर? इमरान ने होंठ भेजते हुए कहा। यस, उसका रोड एक्सीडेंट हुआ था। शराब के नशे में उसकी कार एक ऑयल टैंकर से टकरा गई थी, जिससे न सिर्फ उसकी कार बल्कि जोन्स एरिक भी जलकर राख बन गया था। कार के इंजन और जिस नंबर से उसकी कार की शनाख्त की गई थी, जबकि उसके बचे कुछ अज़ा को डीएनए कराया गया था, जिससे साबित हो गया था कि कार में साबिक चीफ मार्शल जोन्स एरिक ही था, जो अपनी गफलत के बायस हलाक हो गया था। उसकी हलाकत के बाकायदा सरकारी एलामिया जारी किया गया था और चूंकि जोन्स एरिक के एक्रीमी फ़ौज के लिए खदमात काबिल सताइश थी, इसलिए उसकी बाक़यादत को फौजी एजाज़ के साथ दफनाया गया था ओवर। प्राण ने कहा तो इमरान एक तवील सांस लेकर रह गया। ओके, अगर जोन्स एरिक हलाक हो चुका है तो फिर ये मालूम करो कि अब इसकी रिहाइश का किसके कब्जे में है और वहाँ कौन कौन रहता है। तुम्हें खास तौर पर इस बात का पता लगाना है कि सरकारी और गैर सरकारी डाक जो जोन्स एरिक के नाम आती हैं और जोन्स एरिक की जगह कौन वसूल करता है ओवर। इमरान ने कहा।
क्या कोई खास बात है? ओवर प्रॉन ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ खास बात है तो कह रहा हूँ, मुझे सारी रिपोर्ट एक घंटे के अंदर अंदर चाहिए। ओवर। इस बार इमरान के लहजे में सख्ती थी। ओके, मैं एक घंटे तक सारी मालूमात हासिल कर लूंगा। ओवर प्रॉन ने कहा। गुड, मैं एक घंटे के बाद तुम्हें खुद कॉल करूंगा। ओवर एंड आउट, इमरान ने कहा और उसके बाद बटन प्रेस करके ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। इसके चेहरे पर संजीदगी और गहरी हो गई थी और गहरे ख्यालों में खो गया था। अगर जोन्स एरिक हलाक हो चुका है तो फिर एस वी डी से आने वाला सीक्रेट लेटर जोन्स एरिक का नाम और इसका एड्रेस क्यों लिखा हुआ था? वो खत में भी जोन्स एरिक का नाम लिया गया था। सारा पैगाम उसी के लिए था। ब्लैक ज़ीरो ने इमरान की तरफ गौर से देखते हुए कहा। मामला इंतहाई गहरा और पुरअसरार रुख इख्तियार करता जा रहा है। ब्लैक ज़ीरो, जोन्स एरिक का तीन माह कबल एक हादसे में हलाक होना और इसकी हलाकत का बाकायदा हुकूमत की तरफ से एलामिया जारी करना मुझे शक में मुब्तला कर रहा है। खत जोन्स एरिक के लिए ही है और इस खत में सारा पैगाम जोन्स एरिक के लिए है, तो फिर ये खत तय बात है कि जोन्स एरिक हलाक नहीं हुआ और जिंदा है और चूंकि मुसलमानों के खिलाफ घिनौनी साजिश में मुलव्विस है, इससे उसी वक्ती तौर पर स्क्रीन से आउट कर दिया गया है ताकि वो दिलजमी से अपना काम करता रहे। और अब मुझे भी माइकल की रिपोर्ट पर यकीन आता जा रहा है कि उसने जो कुछ बताया है वो गलत नहीं है। आपके कहने का मतलब है कि क्रीमा और इसराइल वाकई मिलकर दुनिया भर के मुसलमानों का कत्ल आम करना चाहते हैं, ब्लैक ज़ीरो ने होंठ सिकोड़ते हुए कहा। हाँ, इस सारे मामले में हाफ फेस सामने आ रहा है। अब ये पता लगाना होगा कि हाफ फेस क्या है और इसके पीछे कौन है, इमरान ने इसी अंदाज में कहा और फिर उसने ट्रांसमीटर से पहले फ्रीक्वेंसी वॉश की और इसकी जगह वर्ल्ड क्रॉस ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन की फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करने लगा, जो इमरान को प्रिंस ऑफ ढम के तौर पर जानता और मुआवजे पर उससे किस्म किस्म की मालूमात फराहम करता था। Yes, not attending you, over. दूसरी तरफ से राब्ता मिलते ही एक रख्त आवाज़ सुनाई दी। नॉट नॉट मैं पाकिस्तान से अली इमरान बोल रहा हूँ, ओवर। इमरान ने इंतहाई संजीदगी से कहा। अली इमरान? कौन अली इमरान? ओवर। नॉट ने हैरत भरे लहजे में कहा। प्रिंस ऑफ ढम, ओवर। इमरान ने गरा कर कहा। प्रिंस ऑफ ढम, ओ ओह, तो ये तुम हो नोटी बॉय। कहो, इतने अरसे बाद तुम्हें मेरी याद कहाँ से आएगी और ये कि आज तुम इस कदर संजीदा हो कैसे? तुम तो बात करने से पहले ही पेट में हंसी के गुब्बारे फोड़ना शुरू कर देते हो, ओवर। दूसरी तरफ से अर्नॉल्ड ने अचानक चौंक कर और इंतहाई मसरत भरे लहजे में कहा, जैसे प्रिंस ऑफ ढम का सुनकर उसकी तबीयत खिल उठी हो। मैं इस वक्त मजाक के मूड में नहीं हूँ नॉट. मामला इंतहाई गंभीर और ख़तरनाक है। मुझे तुमसे कुछ मालूमात चाहिए। इन मालूमात के लिए मैं तुम्हें डबल मुआवजा भी देने के लिए तैयार हूँ, ओवर। इमरान ने सख्त लहजे में कहा। उसके चेहरे पर ठोस चट्टानों जैसी संजीदगी दिखाई दे रही थी। ओह, प्रिंस ऑफ ढम जैसा इंसान अगर इस कदर संजीदा है तो फिर मामला इंतहाई खतरनाक और गंभीर होगा। बोलो, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? क्या मालूमात चाहिए तुम्हें? ओवर। दूसरी तरफ से नॉट ने भी संजीदा लहजे में कहा। हाफ फेस के बारे में तुम्हारे पास क्या मालूमात हैं? ओवर। इमरान ने कहा। हाफ फेस क्या मतलब? ये कैसा नाम है? ओवर। नॉट ने हैरत भरे लहजे में कहा और इमरान ने साफ अंदाज़ा लगा लिया कि नॉट की ये हैरत मसनूई नहीं थी। हाफ फेस मतलब ऐसा फेस जिसका आधा चेहरा ज़ाहिर किया गया हो और आधा गायब और आधा चेहरा किसी औरत का है। क्या हाफ फेस नाम की किसी एजेंसी के बारे में तुम बता सकते हो या फिर औरत का ही चेहरा जिसे हाफ फेस का मोनोग्राम किसी मुल्क और किसी एजेंसी में इस्तेमाल करते हैं? ओवर। इमरान ने कहा। औरत का हाफ फेस और किसी औरत का हाफ फेस है और ऐसा तो कोई मोनोग्राम है मेरे जहन में नहीं आ रहा और जहाँ तक मेरा ख्याल है पूरी दुनिया में ऐसी कोई एजेंसी नहीं है जो किसी औरत का हाफ फेस अपनी शनाख्त के लिए इस्तेमाल करती है। ओवर। नॉट ने उसी अंदाज में कहा। तुम अपना रिकॉर्ड चेक करो, हो सकता है कि ये कोई नई एजेंसी हो या फिर किसी खास एजेंट का साइन हो। तुम्हारे पास दुनिया के तमाम एजेंटों का रिकॉर्ड है और शायद ही कोई ऐसी एजेंसी या सर्विस हो जिसका मोनोग्राम और मखसूस साइंस का तुम्हें पता ना हो। ओवर। इमरान ने कहा। मैंने कहा है ना कि ऐसा कोई मोनोग्राम या साइन मेरे दिमाग में नहीं है और जो चीज़ मेरे दिमाग में नहीं है वो मेरे रिकॉर्ड में भी नहीं हो सकती। मेरा दिमाग कंप्यूटराइज है और जो कुछ मेरे रिकॉर्ड में होता है वो मेरे दिमाग की मेमोरी में भी फीड होता है। अगर ऐसा कोई साइन या मोनोग्राम होता तो तुम्हारे बताते ही मेरा कंप्यूटराइज माइंड उसे मेरी आंखों के स्क्रीन के सामने लिया था। ओवर नॉर्ड ने कहा, तुम्हें पूरा यकीन है कि इस नाम की कोई एजेंसी नहीं है और न ही कोई औरत के हाफ इसका मोनोग्राम या साइंस को एजेंसी इस्तेमाल करती है? ओवर। इमरान ने होंठ चबाते हुए कहा, हाँ मैं वसूख से कह रहा हूँ कि औरत का हाफिज किसी एजेंसी या एजेंट का मखसूस मोनोग्राम या साइन नहीं है। ओवर नॉर्ड ने कहा। ओके थैंक्स, इमरान ने कहा। दूसरी तरफ से जवाब सुने बगैर उसने ओवर एंड आउट कहकर राब्ता मुनक़ता कर दिया। ये कैसे हो सकता है कि एस वीडियो में आने वाले पैगाम जिस पर औरत का आधा चेहरा बना हुआ है, इस मोनोग्राम को कोई एजेंसी इस्तेमाल ही ना करती हो? माइकल ने बताया था कि तमाम प्रिंटेड पेपर्स पर हाफ फेस मौजूद था और लिफाफे में भी ऐसा निशान मौजूद था। ब्लैक जीरो ने कहा, इस सिलसिले में मुझे माइकल से ही बात करनी पड़ेगी, तभी सारे चक्कर से कुछ पर्दा उठ सकेगा। इमरान ने कहा, माइकल ने जो कुछ बताया था वो सब मैंने आपको बता दिया था, अब इससे बात करके आपको क्या पता चल सकता है? ब्लैक जीरो ने हैरानी से कहा, कुछ ऐसा है जो या तो तुमने ठीक से सुना नहीं है या फिर वो तुम्हें इसके बारे में बताना भूल गया है। इमरान ने कहा, नहीं, मैंने उसकी हर एक बात इंतहाई ध्यान से सुनी थी और वो सब के सब मैंने आपको गोश गुजार कर दिया है। ब्लैक जीरो ने कहा, फिर माइकल से ही कहीं मिस्टेक हो गई है। इमरान ने सोचते हुए अंदाज में कहा, आपके ख्याल में इससे कहाँ भूल हो सकती है या ऐसा क्या हो सकता है जो वो बताना भूल गया हो? ब्लैक जीरो ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा, चीफ मार्शल जॉर्ज एकर का नाम। इमरान ने कहा, मैं समझा नहीं, उसने यही नाम बताया था, इस नाम में ऐसी कौन सी बात है जो वो बताना भूल गया था? इमरान ने कहा, क्या उसने बताया था कि खत में जोन्स एरिक का साबिक चीफ मार्शल लिखा हुआ था? इमरान ने कहा, नहीं, वो जोन्स एरिक को जानता था और इसे मालूम था कि वो रिटायर्ड हो चुका है। उसके कहने के मुताबिक खत में चीफ मार्शल जोन्स एरिक लिखा गया था। ब्लैक जीरो ने कहा, हूँ हूँ, अगर माइकल जोन्स एरिक को जानता है तो फिर वो तुम्हें ये बताना क्यों भूल गया कि जोन्स एरिक एक रोड एक्सीडेंट में हलाक हो चुका है, बल्कि उसकी हलाकत का बाज़ाब्ता ऐलान भी किया गया है और उसे फौजी एजाज़ के साथ दफन किया गया था। इमरान ने कहा, उसी लम्हे ऑपरेशन रूम की एक मशीन से हल्की सी बीप की आवाज़ सुनाई दी और साथ ही मशीन खुद ब खुद ऑन होती चली गई। मशीन के ऊपर एक बड़ी स्क्रीन लगी हुई थी जो मशीन ऑन होते ही रोशन हो गई थी। लगता है माइकल को वक्त मिल गया और इसने message special data receiver machine पर सेंड कर दिया है, ब्लैक जीरो ने कहा और तेजी से उठकर उस मशीन की तरफ लपका। अब वो मशीन की तरफ गया ही था कि उसी लम्हे फ़ोन की घंटी बज उठी। फ़ोन की घंटी सुनकर ब्लैक जीरो रुक गया। तो मशीन चेक करो, मैं फ़ोन अटेंड कर लेता हूँ, इमरान ने कहा। तो ब्लैक जीरो ने इस बात में सर हिला दिया और मशीन की जानिब बढ़ गया, जबकि इमरान ने उठकर ब्लैक जीरो की कुर्सी के सामने पड़े हुए फ़ोन का रिसीवर उठा लिया। एक्सिटो। रिसीवर उठाते ही इमरान ने एक्सिटो के मखसूस अंदाज में कहा और फिर जवाब में वो एक आवाज़ सुनकर बुरी तरह से चौंक पड़ा। कर्नल फरीदी, कैप्टन हमीद और कासिम एक साथ चलते हुए ब्लैक फोर्स के फॉरेंसिक लेबोरेटरी में दाखिल हुए, जहां एक स्ट्रेचर पर इस बूढ़े की लाश सफ़ेद कपड़े से ढकी हुई पड़ी थी और इसके करीब एक उधेड़ उम्र डॉक्टर एप्रन पहनकर लाश का मुआयना कर रहा था। कदमों की आवाज़ सुनकर डॉक्टर ने मुड़कर उसकी तरफ देखने लगा। कर्नल फरीदी और कैप्टन हमीद तो आगे बढ़ गए थे, लेकिन कासिम लाश को देखकर दरवाजे पर ही रुक गया था। आइए कर्नल साहिब, मैं आप ही का इंतजार कर रहा था, डॉक्टर ने चेहरे से ग्रीन मास्क हटाते हुए कहा। क्या आपने इसका पोस्टमार्टम कर लिया है? कुछ मालूम हुआ है कि ये कब हलाक हुआ है और इसकी हलाकत होने की वजह क्या है? कर्नल फरीदी ने आगे बढ़कर डॉक्टर से मुसाफा करते हुए पूछा। जी हाँ, इसे हलाक हुए चौबीस घंटे गुजर चुके हैं। इसे तीन गोलियां मारी गई हैं, दो गोलियां इसके कमर पर लगी हैं जो इसका सीना फाड़ते हुए बिल्कुल बाहर निकल गई थी, जबकि एक गोली इसके दाएं रान में लगी थी। तीन गोलियां लगने से ये शदीद जख्मी हो गया था और दूसरा ये कि काफ़ी नहीफ और नज़ार है। इससे तो पहले ही लगने वाली गोली से हलाक होकर गिर जाना चाहिए था, लेकिन इसके बावजूद ये जिंदा रहा था और अपने बचाव के लिए भागता रहा था। ज़ख्मों से निकलने वाले खून ने उसकी हालत ख़राब कर दी थी और फिर ये किसी एक जगह रुक गया था। इसे चूंकि बर वक्त तिब्बी इमदाद नहीं मिली थी और इसके खून का अखराज ज़्यादा हो गया था, इससे ये हलाक हो गया था। उसकी हलाकत खून के ज़्यादा अखराज की वजह से हुई है, डॉक्टर अफरांदी ने जवाब देते हुए कहा।
और कुछ? कर्नल अफरीदी ने इसे गौर से देखते हुए कहा। मैंने उसकी लाश का मुकम्मल मुआयना किया है। पोस्टमार्टम करते हुए जब उसने खुराक की नाली को चेक किया था तो मुझे उसकी खुराक की नाली में एक प्लास्टिक की थैली फंसी हुई मिली थी, जिसे शायद उसने ज़बरदस्ती निगलने की कोशिश की थी और ये काम उसने तब किया था जब उसकी जान उसके लबों तक आ चुकी थी, क्योंकि प्लास्टिक की थैली मुझे नरकरे के ठीक नीचे से मिली है। डॉक्टर अफंदी ने जवाब देते हुए कहा तो कर्नल अफरीदी के साथ कैप्टन हमीद भी चौंक पड़ा। प्लास्टिक की थैली? क्या था इस प्लास्टिक की थैली में? कैप्टन हमीद ने हैरान होते हुए कहा था। डॉक्टर अफंदी साइड की मेज़ की तरफ बढ़ा और उसने मेज़ के ऊपर वाली दराज खोलकर प्लास्टिक की एक थैली निकाली जिसमें एक रोल शुदा लिफाफा दिखाई दे रहा था। चूंकि लिफाफा प्लास्टिक की थैली में था इसलिए बूढ़े के निगलने के बावजूद लिफाफे को चंद सलवटें पड़ने के कोई नुकसान तक ना पहुंचा था। लिफाफे के साथ थैली में एक चाबी भी मौजूद थी। आओ आप खुद ही देख लें कि क्या है इस लिफाफे में, डॉक्टर अफंदी ने कहा और थैली लाकर कर्नल अफरीदी की तरफ बढ़ा दी। कर्नल अफरीदी ने उसे थैली ले ली। थैली सील थी, डॉक्टर अफंदी ने उसे नहीं खोला था। कर्नल अफरीदी ने उसकी सील तोड़ी और थैली में दो उंगलियां डालकर उसे लिफाफा और चाबी बाहर निकाली। उसे चाबी उलट पुलट कर देखी, चाबी नहीं थी और उसके ऊपर डबल वन लिखा हुआ था। लिफाफा भी ज़्यादा बड़ा ना था। कर्नल अफरीदी ने लिफाफा चाक किया और इसमें मौजूद एक कागज़ निकाले जिस पर छोटी सी तहरीर थी। तहरीर टाइप शुदा थी। कर्नल अफरीदी के साथ कैप्टन हमीद की नज़र भी इस तहरीर पर जम गई। इस पर तो आपका मखसूस कोड हार्ट स्टोन और आपकी रिहाइश गाह का एड्रेस लिखा हुआ है और ये नीचे क्या है? ये तो कोई कोड नंबर मालूम हो रहा है। चाबी किस लॉक की हो सकती है? कैप्टन हमीद ने हैरत भरे लहजे में कहा। कागज़ पर वाकई कर्नल अफरीदी का मखसूस कोड हॉट स्टोन और उसके रिहाइश गाह का एड्रेस लिखा हुआ और एड्रेस के नीचे लिखा गया था कि ये खत जिसको भी मिले वो इस पर लिखे हुए पते पर पोस्ट कर दे और उसके साथ नंबर ग्यारह लिखा हुआ था और सबसे आखिर में एक नाम था जिसे पढ़कर कर्नल अफरीदी की पेशानी पर बल पड़ गए थे। वो नाम माजूज का था। माजूज? कौन है ये माजूज? कैप्टन हमीद ने हैरत भरे लहजे में कहा और कर्नल अफरीदी इसे तेज नजर से घूरने लगा। कर्नल अफरीदी को इस तरह घूरते देखकर कैप्टन हमीद फौरन खामोश हो गया। वो समझ गया कि जब डॉक्टर अफांदी ने खुद इस लिफाफे को खोलने की कोशिश नहीं की थी तो फिर वो इसके सामने खत का लिखे हुए अल्फाज क्यों पढ़ रहा था। सॉरी, कैप्टन हमीद ने कहा, बस यही था, इसके पेट में और कुछ नहीं मिला आपको? कर्नल अफरीदी ने डॉक्टर अफंदी से मुखातिब होकर पूछा। नहीं, इसके सिवा और कुछ नहीं था और इसकी हलाकत की वजह मैं आपको बता चुका हूँ, डॉक्टर अफंदी ने कहा। शुक्रिया, कर्नल अफरीदी ने कहा और मुड़ा और तेज तेज चलता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ा। इस दरवाजे की तरफ आते देखकर कासिम फौरन दरवाजे से हट गया। कैप्टन हमीद भी कर्नल अफरीदी के पीछे लपका। कर्नल अफरीदी मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ ब्लैक फोर्स के इंचार्ज हरीश के ऑफिस की तरफ चलता जा रहा था। वो हरीश के ऑफिस के नज़दीक पहुंचा ही था कि हरीश अपने ऑफिस से निकलता हुआ दिखाई दिया। कर्नल अफरीदी को देखकर वो रुक गया और उसने फौरन कर्नल अफरीदी को फौजी अंदाज में सल्यूट मार दिया। कहाँ जा रहे हो? कर्नल अफरीदी ने उससे पूछा। मैं अभी आया हूँ और आते ही मुझे पता चला है कि आप आए हुए हैं और फॉरेंसिक लेबोरेटरी में मौजूद हैं, तो मैं आपके पास ही आ रहा था, हरीश ने कहा। आओ, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बातें करनी है, कर्नल अफरीदी ने संजीदगी से कहा। तो हरीश ने अब साथ में सर हिला दिया और दोबारा अपने ऑफिस की तरफ बढ़ गया। कर्नल अफरीदी ने कासिम और कैप्टन हमीद को भी साथ आने का कहा तो वो दोनों भी हरीश के ऑफिस में आ गए। कौन है वो बूढ़ा जिसे आप फॉरेंसिक लेबोरेटरी लाए थे? मैंने सुना था कि उसकी लाश सेठ कासिम की गाड़ी में मिली थी, हरीश ने चंद लम्हे तवक्कुफ़ के बाद कर्नल अफरीदी से मुखातिब होकर कहा। हाँ, लाश कासिम की ही गाड़ी में मौजूद थी और यह लाश कल रात से ही कासिम की गाड़ी में मौजूद थी जिसका इसे कुछ पता न चला था, कर्नल अफरीदी ने कहा। रात से? अरे बाप रे, कल रात से खतरनाक लाश मेरी कार में मौजूद थी और इसका पता मुझे था ही नहीं। अगर लाश जिंदा होकर भूत वूत बन जाती तो। कासिम ने कर्नल फरीदी की बात सुनकर घबराए हुए लहजे में कहा, तुम चुप रहो। कैप्टन हमीद ने कहा तो कासिम खामोश हो गया। कल रात एक नहीफ और नज़ार आदमी मुझे तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था। उसके पीछे कुछ कातिल लगे हुए थे। बूढ़ा मुझ तक पहुंचने के लिए इससे भागता फिर रहा था, लेकिन किसी मुकाम पर वो इसकी गोलियों का निशाना बन गया। उसे तीन गोलियां लगी थी, जिसमें से एक गोली इसके दाएं रान पर लगी थी और दो गोलियां उसका सीना फाड़ती हुई निकल गई थी। बूढ़ा शदीद जख्मी होने के बावजूद भागता रहा था और फिर छीनने के लिए वो शायद इस इलाके के करीब ही था कि जहाँ कासिम का बंगला था। छिपने के लिए वो कासिम के बंगले में दाखिल हो गया और फिर उसे छिपने की कोई और जगह ना मिली तो वो पोर्च की तरफ चला गया, जहाँ कासिम और उसके बाप सेठ आसिम की कारें मौजूद थी। पोर्च में खड़ी कारों में से शायद कासिम की कार का दरवाज़ा खुला रह गया था, इसलिए बूढ़ा उसकी कार में घुस गया। वो जो कि शदीद जख्मी था और उसका बहुत सा खून बह चुका था, इसलिए वो जानबर ना हो सका और कासिम की कार में ही हलाक हो गया। कासिम कैप्टन हमीद से मिलने के लिए उसी कार में निकला था जिसमें बूढ़े की लाश पड़ी हुई थी। रास्ते में उसकी नज़र लाश पर पड़ी तो वो सीट पर पड़ी लाश देखकर डर गया और उस दौरान वो कैप्टन हमीद के फ्लैट के करीब पहुंच चुका था। कासिम कैप्टन हमीद को लाश के बारे में बताने के लिए फ्लैट में चला गया। इत्तेफाक से मुझे भी एक जगह जाना था, इसलिए मैं भी कैप्टन हमीद के फ्लैट पर पहुंच गया, जहां कैप्टन हमीद ने मुझे कासिम की कार में लाश के बारे में बताया और मैं उसे लेकर यहाँ आ गया। बूढ़े की हालत से ये पता चला था कि इसे गोले मारकर हलाक किया गया और फिर कासिम से मिलने के बाद जब मुझे पता चला कि लाश उसकी रिहाइशगाह से ही उसके साथ थी तो मुझे अजीब सा लगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि सेठ आसिम ने अपनी रिहाइशगाह की हिफाजत के लिए खतर खातिर इंतजाम कर रखे हैं। अब देखना यह है कि बूढ़ा सेठ आसिम की रिहाइशगाह में दाखिल कैसे हुआ था, जबकि इस बंगले की हिफाजत के लिए वहाँ बाकायदा गार्ड्स भी मौजूद हैं और सेठ आसिम ने बुलडॉगर्स भी पार रखे हुए हैं जो रात के वक्त लॉन में छोड़ दिए जाते हैं और बुलडॉग के राग की वजह से किसी से भी रिहाइशगाह में दाखिल होने की हिम्मत नहीं होती। फिर बूढ़ा और वो भी शदीद ज़ख्मी हालत में उनकी रिहाइशगाह में कैसे दाखिल हो गया और गार्ड्स और बुलडॉगर्स को इसके बारे में कोई पता ना चल सका। इसके अलावा वो कौन लोग थे जो बूढ़े के पीछे लगे हुए थे और जिन्होंने बूढ़े को गोलियां मारी थी। अगर वो बददस्तूर बूढ़े के पीछे थे तो फिर वो बूढ़े का ताकुब करते हुए उसके पीछे सेठ आसिम की रिहाइशगाह में क्यों नहीं पहुंचे थे, जबकि बूढ़े के जख्मों से खारिज होता हुआ खून उन्हें आसानी से सेठ आसिम की रिहाइशगाह और इसकी कार तक पहुंचा सकता था। तुम्हें इस सिलसिले में सेठ आसिम की रिहाइशगाह में जाकर तहकीकात करनी है। बूढ़े का खून पोर्च और इन तमाम जगहों पर मौजूद होना चाहिए जहां से गुजरकर बूढ़ा सेठ आसिम की रिहाइशगाह में दाखिल हुआ था। फिर खून के निशानात कासिम और रिहाइशगाह के दूसरे अफराद को क्यों नजर न आए? कासिम का तो कहना है कि उसने पोर्च में जाते हुए वहां खून के कोई निशानात नहीं देखे। कर्नल फरीदी ने मुसलसल बोलते हुए कहा, हो सकता है कि बूढ़े के कातिल भी बूढ़े के पीछे सेठ आसिम की रिहाइशगाह में हों और उन्होंने बूढ़े के कार में ही गोलियां मारी हों। हरीश ने अपनी दानिस्त से जवाब देते हुए कहा, यहाँ पर हर सवाल पैदा होता है कि बूढ़े के पीछे अगर कातिल भी सेठ आसिम की रिहाइशगाह में आए थे तो रिहाइश के गार्ड्स और बुलडॉगर्स कहाँ थे? कर्नल फरीदी ने कहा, इस बात का जवाब तो कासिम ही दे सकता है। क्यों कासिम, क्या रात को तुम्हारी रिहाइशगाह में ऐसा कोई वाक़या पेश आया था कि गार्ड्स की तादाद कम हो और रात हिफाजत के लिए बुलडॉगर्स भी ना खुले हों? हरीश ने कासिम की तरफ देखते हुए कहा, नहीं।
ऐसे किसी वाक़े की मुझे कोई इतला वितला नहीं मिली है, कासिम ने इनकार में सर हिलाते हुए कहा। तुम ये तो जानते हो कि रात के वक्त गार्ड्स पूरे थे और बुलडोजर्स खुले हुए थे या नहीं? हरीश ने कहा। नहीं, मुझे इसका भी नहीं पता। मैं शाम को ही घर पहुंच जाता हूँ और एक बार फिर मैं घर जाकर अपने कमरे में घुस जाता हूँ तो फिर मैं बाहर निकलता ही नहीं। बल्कि सोच पूछो तो मुझे इन बुलडोजर्स को देखकर घिन आना शुरू हो जाती है और मैं इनके डर से बाहर नहीं निकलता, कासिम ने कहा। मैं ये सब बातें इसलिए पूछ चुका हूँ, इसलिए मैं तुम्हें सेठ आसिम की रिहाइश गाह का जाने का कह रहा हूँ। जब तक कि वहाँ जाकर तुम तहकीकात नहीं करोगे कोई भी बात वाज़ेह नहीं होगी, कर्नल अफरीदी ने कहा। ओके बॉस, मैं अभी वहाँ चला जाता हूँ, हरीश ने मुअद्दब लहजे में कहा, फिर सोच कर रुक गया। अगर इजाज़त दे तो अपने आपसे एक बात पूछूं, हरीश ने कर्नल अफरीदी से मुखातिब होकर कहा। तुम ये पूछना चाहते हो कि बूढ़ा अगर कल रात से हलाक हो चुका है और मुझे इसकी लाश मिली थी तो फिर मुझे इस बात का कैसे इल्म हुआ कि वो बूढ़ा मुझ तक पहुंचने की कोशिश कैसे कर रहा है और क्यों कर रहा है, कर्नल अफरीदी ने कहा। यस बॉस, मैं आपसे यही पूछना चाहता था, हरीश ने मुस्कुराते हुए कहा। फॉरेंसिक लेबोरेटरी के डॉक्टर आफंदी को बूढ़े की लाश की पोस्टमार्टम करते हुए उसके हलक में फंसी हुई प्लास्टिक की एक थैली मिली थी, जिसमें एक लिफाफा और लिफाफे में एक तहरीर थी। इस तहरीर पर हॉट स्टोन और मेरी रिहाइश गाह का एड्रेस लिखा हुआ था। शायद बूढ़े ने मरने से पहले लिफाफा प्लास्टिक की थैली में डालकर निगल लिया था ताकि इसके बारे में कातिलों को पता ना चल सके। थैली में एक चाबी भी निकली थी और इस पर नंबर ग्यारह लिखा हुआ था, कर्नल अफरीदी ने जवाब दिया। तहरीर में क्या सिर्फ हॉट स्टोन और इसकी रिहाइश गाह का एड्रेस ही लिखा हुआ था? हरीश ने हैरत भरे लहजे में कहा। नहीं, एक कोड भी लिखा हुआ था, कर्नल अफरीदी ने कहा। कैसा कोड? हरीश ने चौंक कर कहा तो कर्नल अफरीदी ने जेब से वो कागज निकाल कर उसकी तरफ बढ़ा दिया जो डॉक्टर अफंदी ने दिया था। हरीश ने कागज खोला और फिर वो चौंक पड़ा। एल एम एल ग्यारह, ये कैसा कोड है और ये नाम माजूज, ये कैसा नाम है? हरीश ने हैरत भरे लहजे में कहा। माजूज शायद इस बूढ़े का नाम था, चूंकि ये लिफाफा उसकी खुराक की नाली से निकला है इसलिए जाहिर है कि इसके सिवा ये तहरीर कौन लिख सकता था। रही बात एल एम एल ग्यारह की, तो मुझे इसके बारे में भी पता करना है कि ये क्या है, ये कोड कोई है या हमें किसी खास जगह के बारे में बताने का इशारा किया गया है, कर्नल अफरीदी ने कहा। तो क्या आप इसका पता भी लगाऊं? हरीश ने कहा। नहीं, तुम अपना काम करो, इस कोड के बारे में कैप्टन हमीद खुद पता कर लेगा। क्यों हमीद? कर्नल अफरीदी ने पहले हरीश से और फिर कैप्टन हमीद की तरफ देखते हुए पूछा और कर्नल अफरीदी की बात सुनकर हमीद कैप्टन उछल पड़ा। मैं क्या मतलब, मैं भला इस कोड को कैसे पता चला सकता हूँ? कैप्टन हमीद ने परेशानी के आलम में कहा। अकल का इस्तेमाल करो तो सब कुछ कर सकते हो, कर्नल अफरीदी ने तल्ख लहजे में कहा तो कासिम बेइख्तियार हंस पड़ा। अगर इस बेचारे के पास अकल होती तो ये बेचारा क्या कर सकता है फिर फरीदी साहिब, कासिम ने हंसते हुए कहा और कैप्टन हमीद उसे तेज नजर से घूरने लगा। हो सकता है कि किसी लॉकर की चाबी हो, कैप्टन हमीद ने चंद लम्हे सोचने के बाद कहा। गुड शो, अब पता चला है ना सोचने से, अब गौर करो कि ये किस लॉकर की चाबी हो सकती है। तहरीर में एल एम एल किसके साथ भी डबल वन है, हो सकता है कि इसे चाबी का ही कोड हो जिससे हमें किसी लॉकर के बारे में बताने का कोशिश की गई हो, कर्नल अफरीदी ने तारीफी लहजे में कहा। एल एम एल, लेकिन इस नाम से तो यहाँ कोई बैंक नहीं है, कैप्टन हमीद ने मुसलसल बोलते हुए कहा। गौर करो बरखुरदार, यहाँ पर प्राइवेट लॉकर्स की भी कोई कमी नहीं है, कर्नल अफरीदी ने कहा। एक मिनट फरीदी साहिब, अचानक कासिम ने कहा तो कर्नल अफरीदी और कैप्टन हमीद उसकी तरफ देखने लगे। क्या हुआ? कैप्टन हमीद ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। एल एम एल, ये नाम मुझे कुछ सुना सुना सा लग रहा है, कासिम ने सोचते हुए अंदाज में कहा। तो बताओ कहाँ सुना है तुमने ये नाम? कर्नल अफरीदी ने पूछा।
एक मिनट, मुझे अपने दिमाग पर जोर डालने दें। दिमाग में कुछ फंस जाए तो मुश्किल से ही निकलता है। कासिम ने कहा तो कर्नल फरीदी ने इस बात में सर हिला दिया। ऐसे वक्त में तुम्हें अपने दिमाग पर हथौड़ा वथौड़ा मारना चाहिए ताकि फंसी हुई हर चीज़ का नाक के साथ अखराज हो जाए। कैप्टन हमीद ने कासिम के अंदाज में जले कटर लहजे में कहा, मुझे तुम्हारी तरह अपना दिमाग खाली करने का शौक नहीं है। तुम अपनी ज़ुबान बंद रखो, शुक्र करो कि यहाँ फरीदी साहिब है। अगर ये न होते तो मैं तुम्हारे सर पर अपना हथौड़ा मारकर मुक्का मारकर बचा चुका होता, वरना बाहर निकाल देता। कासिम ने गुस्सैले लहजे में कहा। गोबर मेरे दिमाग में तो गोबर भरा हुआ है, कैप्टन हमीद ने गुस्सैले लहजे में कहा। और भूल गया, तुम्हारे दिमाग तो खाली है, इसमें तो गोबर भी नहीं होगा। कासिम ने अचानक अहमकाना अंदाज में हंसते हुए कहा तो कर्नल फरीदी के होंठों पर बेइख्तियार मुस्कुराहट उभर आई। इसे समझ लें फरीदी साहिब, अगर मुझे सचमुच गुस्सा आ गया तो मैं इसे शूट कर दूंगा। अब मुझसे इसकी फजूल बकवास बर्दाश्त नहीं होती। कैप्टन हमीद ने कर्नल फरीदी से मुखातिब होकर कहा। मैं करता हूँ बकवास, बकवास करने की तो तुम्हारी आदत है। तुम जब बोलते हो तो मुर्दा कफन फाड़ कर ही बोलते हो। कासिम ने भड़क कर कहा। बस खामोश हो जाओ तुम दोनों। कर्नल फरीदी ने हाथ उठाकर तेज लहजे में कहा तो दोनों ने बेइख्तियार होंठ भींच लिए। ठीक है फरीदी साहिब, अगर आप कहते हैं तो मैं खामोश हो जाता हूँ, मगर आज के बाद मैं इसकी शक्ल नहीं देखूंगा। अगर इसने मेरे सामने आने की कोशिश की तो अपनी जालिम का इस पर चढ़ा दूंगा। कासिम ने कहा। कैप्टन हमीद ने जवाब में कुछ कहने के लिए मुंह खोला तो कर्नल फरीदी ने हाथ उठाकर उसे खामोश रहने का इशारा किया। तुम एल एम एल के बारे में कुछ बता रहे थे। कर्नल फरीदी ने कासिम की तरफ गौर से देखते हुए कहा। एल एम एल, हाँ याद है, एल एम एल का मतलब है लिटिल मास्टर लॉकर। कासिम ने कहा। लिटिल मास्टर लॉकर क्या मतलब? क्या ये कोई प्राइवेट लॉकर्स कंपनी है? कर्नल फरीदी ने कहा। हाँ, मैंने अपने एक दोस्त के पास अपनी एक इमानत रखवाई थी, मुझे इसकी ज़रूरत पड़ी तो वो मुझे अपने साथ लॉकर मास्टर ले गया, जहाँ से उसने अपने लॉकर खुलवा कर मुझे मेरी इमानत वापस की थी। कासिम ने सर हिलाते हुए कहा। गुड शो कहाँ है ये कंपनी? कर्नल फरीदी ने खुश होते हुए कहा तो कासिम ने एल एम एल का एड्रेस बता दिया। हमीद, अब ये तुम्हारा काम है, तुम इस कंपनी में जाओ और वहाँ जाकर माजूज का लॉकर चेक करो। मुझे उम्मीद है कि ग्यारह नंबर की चाबी इसी कंपनी के ग्यारह नंबर लॉकर की है, वहाँ जो कुछ है निकाल आओ। कर्नल फरीदी ने जेब से चाबी निकाल कर कैप्टन हमीद को देते हुए कहा। क्या मेरा इस वक्त जाना ज़रूरी है? कैप्टन हमीद ने कहा कहा हाँ, मुझे मामला बेहद पुरअसरार मालूम होता है। आखिर इस बूढ़े के बारे में ऐसी क्या चीज़ है जिसके लिए इसे कत्ल किया गया है? मुझे न जाने क्यों इस सारे मामले में पीछे एक बड़ी जुर्म की बू आती हुई महसूस हो रही है। कर्नल फरीदी ने संजीदगी से कहा। ये बू ये बू कासिम के पसीने की है जिसे अपनी जराब की बू समझ रहे हैं। कैप्टन हमीद ने मुंह बनाकर कहा। तुम फिर बोले, मैं तुम्हारे बार बार कह रहा हूँ अपना मुंह बंद रखो और मेरे जिस्म से की बू नहीं आती। मैं रोज़ नहाकर इम्पोर्टेड साबुन से अपना जिस्म घिस घिस कर नहाता हूँ और बढ़िया से बढ़िया परफ्यूम लगाता हूँ। तुम अपनी नाक वाक का इलाज कराओ। कासिम ने भड़क कर कहा। तुम शायद अभी तक लेडी माया से मिलने के लिए बेचैन हो रहे हो। अब तक वो तुम्हारा इंतजार कर जा कर जा चुकी होगी और मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है कि इस हराफा औरतों से दूर रहने की कोशिश किया करो। ऐसी औरतें खुद भी ख़राब होती हैं और तुम जैसे नौजवानों को भी ख़राब करती हैं। और लेडी माया तो सिर्फ नाम की लेडी है, इसके दो करोड़पति शौहर हलाक हो चुके हैं और इसकी छोड़ी हुई जायदाद भी इसकी अय्याशी की नज़र हो चुकी है। अब वो तुम जैसे नौजवानों के गिर्द ये फैला कर खड़ी हो जाती है ताकि अपनी अय्याशी के लिए इसे कुछ ना कुछ मिलता रहे। कर्नल फरीदी ने कैप्टन हमीद के चेहरे पर बेज़ारी के तास्सुरात देखकर गुस्सैले लहजे में कहा। तो आप लेडी माया को जानते हैं? कैप्टन हमीद ने चौंक कर कहा। हाँ, वो जिस दिन से तुम्हारे गिर्द मंडला रही है मैं उस वक्त से उसके बारे में मालूमात हासिल कर रहा हूँ। तुम इसके सामने प्रिंस चार्मिंग बनकर जाते हो और वो भी तुम्हें प्रिंस चार्मिंग ही समझने लगी है और इसकी नज़र में तुम बड़ी भारी असामी बन चुके हो जिसे वो लीमू की तरह निचोड़ना चाहती है। कर्नल फरीदी ने उसी अंदाज में कहा।
लीमू की तरह निचोड़ना चाहती है। क्या मतलब? कैप्टन हमीद ने हैरत भरे लहजे में कहा। मतलब यह है कि वो तुम्हारी इस जायदाद पर कब्जा करना चाहती है जो तुम्हारे पास सिरे से है ही नहीं। जिस दिन से पता चलेगा कि तुम महज नाम के प्रिंस हो तो वो तुम्हें लात मारकर दूर फेंक देगी और फिर किसी मालदार सामी के पीछे चली पड़ेगी, कर्नल अफरीदी ने कहा। ओह, तो लेडी माया ऐसी है, मैं तो इसे बेहद शरीफ नफ्स और दुखी समझता था, कैप्टन हमीद ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। हाँ, वो शरीफ और दुखी बनकर ही इज्जतदारों को लूटती है। तुम इसके पहले नौजवान शिकार हो। वो बड़ी उम्र के लोगों को घेरती है और इन्हें बड़े बड़े ख्वाब दिखाकर अपने जाल में फंसा लेती है और फिर इनकी जमा पूंजी हासिल करके इन्हें दूर फेंक देती है। इनका माल हड़प करने के लिए वो इनके खिलाफ ब्लैक मेलिंग स्टफ बनाने में भी गुरेज नहीं करती, कर्नल अफरीदी ने कहा। अरे बाप रे, इतनी खतरनाक औरत है वो, कैप्टन हमीद ने बौखला कर कहा। और इसकी उम्र लगभग पचास साल है। तुम्हारे सामने वो जिस तरह मेकअप थोप कर आती है, इससे यही लगता है कि वो पच्चीस तीस से ज़्यादा की नहीं है, वरना वक्त के साथ साथ उसकी जवानी ढल चुकी है, कर्नल अफरीदी ने कहा। तो कासिम ने बेइख्तियार हंसी निकल गई। तुम क्यों हंसे हो? कैप्टन हमीद ने उसे घूरते हुए कहा। साले, तुमने अपनी दादी की उम्र की फल फ्रूटी फंसा रखी है, ये हंसने वाली बात नहीं है तो और क्या है, कासिम ने हंसते हुए कहा। कासिम ठीक कह रहा है, तुम्हारे लिए बेहतर होगा कि तुम अपना ज़ौक बदल लो, वरना किसी दिन तुम्हारे साथ इतना बुरा होगा कि तुम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहोगे, कर्नल अफरीदी ने कहा। कम अज़ कम आप तो ऐसा ना कहें, आप जानते हैं कि मैं महज वक्त गुजारी के लिए ये दोस्तियाँ करता हूँ, वरना मेरा किरदार आपके सामने है, ना मैं बुरा हूँ और ना ही बुराई की तरफ जाता हूँ, कैप्टन हमीद ने रूहान से हुए लहजे में कहा। बाज़ औक़ात हुस्न परस्ती भी इंसान के किरदार को दागदार कर देती है, बरखुरदार, कर्नल अफरीदी ने नासहाना लहजे में कहा। तो कैप्टन हमीद एक तवील सांस लेकर उठ खड़ा हुआ। मैं जाकर लॉकर से माजूज का सामान निकाल आता हूँ, कैप्टन हमीद ने कहा। तो कर्नल अफरीदी ने इस बात में सर हिला दिया। रुको, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, तुम रास्ते में मुझे घर ड्रॉप कर देना, कासिम ने उठते हुए कहा। तुम जैसे गेंडे को मैं अपनी कार में कैसे बिठाऊंगा, तुम्हारे वजन से मेरी कार बैल गाड़ी बन जाएगी, कैप्टन हमीद ने कहा। तो तुम्हें किसने कहा है कि तुम अपने साथ साबुनदानी से भी छोटी गाड़ी रखो जो बैलगाड़ी की तरह टटक टटक कर चलती हो। चलो चलो, मैं कुछ नहीं जानता, तुम्हारी गाड़ी बैलगाड़ी की तरह चले या गधा गाड़ी की तरह, तो बस मैं तुम्हारे साथ ही जाऊंगा, कर लो जो करना है, कासिम ने पुर मिजाज और लड़ाका बीवियों की तरह हाथ नचाते हुए कहा। तो कैप्टन हमीद कर्नल अफरीदी की जानिब तरहम ज़दा लहजे से देखने लगे। कोई बात नहीं, ले जाओ इसे साथ, इसका घर करीब ही है, इसे रास्ते में ड्रॉप करके निकल जाना है, कर्नल अफरीदी ने कहा। तो कैप्टन हमीद एक तवील सांस लेकर रह गया। आओ, अगर रास्ते में मुझे कोई कब्रिस्तान मिल गया तो मैं तुम्हें मारकर वहीं दफना दूंगा, कैप्टन हमीद ने कहा। दफनाने से पहले मेरे कफन दफन का बंदोबस्त कर लेना, वरना मरने के बाद मेरा दस मन का भूत जल्द ही तुम्हें भी लेने आ जाएगा, कासिम ने तड़के बतड़के जवाब देते हुए कहा और इसके अंदाज पर कर्नल अफरीदी बेइख्तियार मुस्कुरा दिया, जबकि कैप्टन हमीद उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरना शुरू हो गया और फिर वो दोनों आगे पीछे चलते हुए वहां से निकलते चले गए। इसके साथ ही हम इख्तिताम करते हैं अपने नावल के पहले हिस्से का। लेकिन रुकें, क्या कैप्टन हमीद लॉकर के बारे में मालूमात हासिल कर पाएगा? और ये याजूज और माजूज का असल किस्सा है क्या? ये जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें हमारी अगली वीडियो तक। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।